हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं class 10th english का फर्स्ट Flight book से चैप्टर नंबर 11 the Proposal. इसके राइटर है Anton Chekov. समझते हैं Proposal वर्ड का मतलब क्या होता है। Proposal वर्ड का कई सारा मीनिंग्स होता है। फॉर एग्जांपल, Proposal का मतलब एक सजेशन हो सकता है, या फिर ये एक ऑफर हो सकता है किसी काम को करने के लिए, ठीक है, या फिर ये किसी शादी के लिए किसी से हाथ मांगना का काम भी हो सकता है। तो इस स्टोरी में Proposal वर्ड का मतलब ये थर्ड वाला है, the act of asking someone's hand in marriage. इसमें होता क्या है कि एक इंसान दूसरे इंसान से शादी का रिश्ता लेके जाता है, फिर देखते हैं उसका आगे क्या होता है स्टोरी में। यहाँ पे एक रशियन वेडिंग के बारे में बताया गया है, मतलब रशिया में शादी कैसे होता है, क्या-क्या, अ, रिवाज होते हैं, वो क्या होता है, चलिए देख लेते हैं। Preparations for a Russian wedding, ये एग्जामिनेशन में नहीं पूछा जाएगा, बस नॉलेज के लिए है ये। A Russian wedding is very simple, काफ़ी सिंपल शादी होता है रशिया में। The planning only includes arranging for rings, bride's dress, cars and a reception. Planning के नाम पे सिर्फ यही चार चीज़ का अरेंजमेंट करना होता है। रिंग्स अरेंज कर लीजिए, दुल्हन की ड्रेस अरेंज कर लीजिए, कार्स अरेंज कर लीजिए और एक रिसेप्शन मतलब पार्टी रख दीजिए, पार्टी का अरेंजमेंट कर लीजिए, बस शादी हो जाएगा। Earlier, the bride's family paid for the reception, but nowadays brides and grooms' families usually share expenses. पहले के दिनों में जो दुल्हन वाला साइड होता था वही रिसेप्शन का खर्चा उठाता था, लेकिन आजकल जो दूल्हा और दुल्हन की फैमिली दोनों ही इस खर्चे को शेयर करती है, ठीक है, मतलब दोनों ही इसका खर्च उठाती है। A Russian wedding last for 2 days, 2 दिन तक चलता है इनका शादी usually. Some weddings last as long as a week, लेकिन कोई कोई शादियाँ एक हफ्ते तक भी चल जाता है। And the occasion becomes something to remember for years, और ये शादी का जो उत्सव है ये ऐसा ओकेजन बन जाता है जो लोग सालों तक याद रखते हैं। The necessary part of the wedding ceremony is a wedding procession of several cars. यहाँ पे एक सबसे ज़रूरी पार्ट ये है कि एक wedding procession of several cars, जैसे इंडिया में बारात होता है, बारात सिस्टम, वैसे यहाँ पे भी, आ, कई सारे कारों का जो झुंड है वो एक साथ आगे लाइन में निकलता है। The best friends of the groom या फिर bride meet before the wedding a few times. आप ये समझ रहे हैं ना, ग्रूम का मतलब दूल्हा और ब्राइड का मतलब दुल्हन, ये पता है आपको। तो जो दूल्हे के जो बेस्ट फ्रेंड है या फिर दुल्हन के जो बेस्ट फ्रेंड है, ये सब आपस में मिलते हैं शादी से पहले और मिल के पोस्टर्स बनाते हैं, स्पीचेस लिखते हैं, ऑर्गेनाइज कॉन्टेस्ट, ये सब करते हैं। तो ये हमारे इंडिया में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। When the groom arrives to fetch the bride for the registration, he has to fight to get her. तो जब दूल्हा दुल्हन को लेने के लिए आता है रजिस्ट्रेशन करने के लिए, ठीक है, तो उसको उस, आ, दुल्हन को रिसीव करने के लिए काफ़ी फाइट करना पड़ता है। फाइट करना पड़ता है मतलब, चलिए समझते हैं क्या करना पड़ता है। Russians usually live in apartments in tall buildings and the groom has to climb several stairs to reach his bride.
रशिया के जो लोग हैं वो यूजुअली अपार्टमेंट में रहते हैं, लंबे लंबे बिल्डिंग्स में। तो ग्रूम्स को सीढ़ी चढ़ के जाना होता है दुल्हन को रिसीव करने के लिए, इसी को यहाँ पे फाइट बोला गया है। But at each landing he must answer a question to be allowed to go up. लेकिन हर एक फ्लोर में उस दूल्हे को एक सवाल का जवाब देना पड़ता है, तब उसे ऊपर जाने दिया जाता है। The bride's friend ask difficult questions, sometime about the bride, sometimes just difficult riddles, and the groom must answer with the help of his friends. जो दुल्हन की दोस्तें हैं वो काफ़ी मुश्किल मुश्किल सवाल पूछते हैं। वो सवाल रिलेटेड हो सकता है दुल्हन की, दुल्हन से रिलेटेड हो सकता है, या फिर कुछ पहेलियाँ हो सकती है, ठीक है। और दूल्हा जो है वो अपने दोस्तों के हेल्प से उस सवालों का जवाब देता है। For example, he may be shown a few photos of baby girls and he must say which one his bride is. Example के लिए दूल्हे को आ, कुछ बेबी गर्ल्स की फ़ोटो दिखाई जा सकती है और उसे बोला जा सकता है कि आप पहचानो कि आपकी दुल्हन कौन से, कौन है इनमें से। If he guesses wrong he must pay cash to move ahead. अगर दूल्हे ने सवाल का जवाब गलत दिया तो उसे कुछ रुपए देने होंगे, तब उसे ऊपर जाने दिया जाएगा। After marriage registration the newly married couple leaves the guest for a tour of the city sites. जब रजिस्ट्रेशन हो जाता है उसके बाद जो न्यूली मैरिड कपल है वो, आ, टूर के लिए शहर में थोड़ा घूमने के लिए जाते हैं। After two three hours of the city tour the couple arrives at the reception. दो तीन घंटे घूमने के बाद वो कपल वापस उस रिसेप्शन में आते हैं। The couple sits at a specially arrange table with their family, friends and invited guest. फिर एक स्पेशली अरेंज टेबल होता है, उस पर जो दूल्हा दुल्हन है वो बैठते हैं, उनकी फैमिली बैठती है, फ्रेंड्स और जो भी गेस्ट है वो सब बैठते हैं। The reception starts with toast to the couple. Reception toast के साथ स्टार्ट होता है। टोस्ट क्या होता है देखिए, a wedding toast is a custom where a close friend or relative of the groom or the bride says a few words to wish the couple, then everyone raises their glass of wine and drink it up at the same moment. Wedding toast एक ऐसा रिवाज है, रीत है, जिसमें, आ, जो क्लोज फ्रेंड है या फिर कोई भी रिलेटिव है दूल्हा का या फिर दुल्हन का, वो उस कपल को विश करते हैं और कुछ शब्द कहते हैं। फिर विश करने के बाद सभी लोग अपने जो ग्लास ऑफ वाइन है उसको उठाते हैं ऊपर और सब एक साथ पी लेते हैं। तो इसी कस्टम को टोस्ट कहा जाता है, वेडिंग टोस्ट, ठीक है। The groom is then asked to kiss the bride. फिर ग्रूम को कहा जाता है कि आप ब्राइड को किस कर लो। After a few toast people start eating and drinking and generally have fun. तो कुछ टोस्ट के बाद लोग खाना पीना स्टार्ट कर देते हैं और मस्ती करना स्टार्ट कर देते हैं। After some time the bride gets stolen. अब ये क्या हो गया, कुछ देर बाद जो दुल्हन है वो चोरी हो जाती है। अब ये कैसे हुआ देखते हैं। She disappears and when the groom starts looking for her he is asked to pay a fee. दुल्हन गायब हो जाती है और जब दूल्हा उसे ढूंढने के लिए निकलता है तो उसे कहा जाता है कि आप कुछ पैसे पे करो तब आपको दुल्हन वापस लौटाई जाएगी। Usually it is his friends who steal the bride. तो यूजुअली क्या होता है कि दूल्हे के जो दोस्त होते हैं वो दुल्हन को चोरी करते हैं। इंडिया में अगर ऐसा हो तो पता नहीं शायद मारपीट हो जाए यहाँ पे। चलिए, then there are the bride's friends, they steal the bride shoes. अब फिर दुल्हन की जो दोस्तें हैं वो दुल्हन की जूते चुरा लेती है। इंडिया में दूल्हे का जूता चोरी होता है, लेकिन यहाँ पे दुल्हन के का जूता चोरी होता है।
The groom must pay money for the shoe too. अब जूते के लिए भी उसे पैसा पे करना पड़ता है, मतलब हर जगह पैसा का खेल है यहाँ पे। The guest enjoy watching these tussles and continue partying. जो गेस्ट आए हुए हैं उन्हें भी काफ़ी मज़ा आता है ये सब टसल, छोटे मोटे नोक झोंके ये देखने में मज़ा आता है और वो लोग ये सब देखते देखते अपना खाना को एंजॉय करते हैं। तो ये कुछ रशियन वेडिंग के बारे में बताया गया है। एग्जाम में इसका क्वेश्चन नहीं आता है, बस नॉलेज के लिए था। अब हम देखते हैं इस प्ले के बारे में थोड़ा सा introduction. The Proposal, originally titled A Marriage Proposal, is a one act play, a farce by the Russian short story writer and dramatist Anton Chekhov. It was written in 1888-89. तो ये आज का जो हमारा प्ले है the proposal, इसका ओरिजिनली टाइटल क्या था? अ मैरिज प्रपोजल। बाद में इसका नाम सिर्फ the proposal कर दिया गया। ये एक वन एक्ट प्ले है, मतलब इसमें सिर्फ एक ही एक्ट है, ठीक है, एक ही सीन में ये ख़त्म हो जाता है। और ये एक फार्स है, थोड़ा कॉमेडी टाइप है ये। और इसके जो राइटर है वो रशियन शॉर्ट स्टोरी राइटर है जिनका नाम है Anton Chekov. ये स्टोरी 1888-89 पीरियड में लिखा गया था। देखते हैं प्ले क्या चीज़ के बारे में है। The play is about the tendency of wealthy families to seek ties with other wealthy families to increase their estates by encouraging marriages that make good economic sense. ये प्ले है उन वेल्दी फैमिली का टेंडेंसी के बारे में। अक्सर वेल्दी फैमिली ऐसे अलग दूसरे वेल्दी फैमिली के साथ रिश्ता करती है जिससे उनका क्या हो, स्टेट्स, स्टेट्स मतलब लार्ज एरिया ऑफ लैंड, जिससे उनका संपत्ति इंक्रीज होने का पॉसिबिलिटी हो वहाँ पे। समझ रहे बात का गहराई? तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि वेल्दी फैमिलीज अक्सर ऐसे अदर वेल्दी फैमिली के साथ रिश्ता करती है जिससे उनका स्टेट इंक्रीज हो और जो जहाँ पे गुड इकोनॉमिक सेंस होता हो, मतलब ग्रूम साइड और ब्राइड साइड दोनों को ही कुछ बेनिफिट हो इकोनॉमिक सेंस में, पैसे के मामला में, तो ही ऐसा शादी को ये लोग इनकरेज करते हैं। समझे इतना? चलिए। Ivan Lomov, a long time wealthy neighbour of Stepan Chubukov, also wealthy, comes to seek the hand of Chubukov's 25 year old daughter Natalya. तो ये ही, ये जो तीन यहाँ पे नाम हाईलाइट किया हुआ है, ये तीनों ही इस प्ले के मेन कैरेक्टर्स है। तो इवान Lomov ये काफ़ी वेल्दी पड़ोसी है Stepan Chubukov का। Stepan Chubukov भी वेल्दी है और इनकी एक 25 साल की बेटी है Natalya. तो इवान स्टेपान से Natalya का हाथ मांगने के लिए आते हैं। समझे इतना? All three are quarrelsome people, तीनों ही काफ़ी झगड़ेलू टाइप के इंसान हैं। And they quarrel over petty issues, छोटे छोटे बातों पर लड़ लेते हैं। The proposal is in danger of being forgotten amidst all this quarrelling. और इतना झगड़ते हैं कि मानो ये जो शादी का प्रपोजल है वो भूल ही जाते हैं तीनों के तीनों। But good economic sense ensures that the proposal is made after all, although the quarrelling perhaps continues. लेकिन चूंकि इनका इकोनॉमिक सेंस काफ़ी अच्छा है, ठीक है, ये लोग लॉस बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, इसीलिए ये प्रपोजल फिक्स तो हो जाता है, लेकिन ये जो क्वारलिंग है वो चलता ही रहता है। तो ये हमने देख लिया एक हल्का सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे कैरेक्टर्स के बारे में फिर से बताया गया है। सबसे पहला कैरेक्टर स्टेपान स्टेपानोविच चुबुकोव, ये है Natalya के पिताजी, लैंड ऑनर है ये। दूसरे है Natalya Stepanova, his daughter, 25 years old है ये। और तीसरे है हमारे ग्रूम, होने वाले ग्रूम इवान वैसिलीविच Lomov, ये एक नेबर है चुबुकोव के, लार्ज एंड हार्टी, ठीक है, काफ़ी साइज़ में भी काफ़ी बड़े हैं और हार्टी मतलब फिजिकली स्ट्रांग भी है ये, बट वेरी सस्पिशियस, काफ़ी शक करते हैं। और ये भी एक लैंड ऑनर है, लैंड ऑनर मतलब ज़मींदार, हाँ दोनों ही ज़मींदार है। चलिए अब देखते हैं कहाँ पे ये सीन हो रहा है। A drawing room in Chubukov's house, Chubukov के घर का ड्राइंग रूम का सीन है। Lomov एंटर्स, Lomov उस ड्राइंग रूम में जाता है, wearing a dress jacket and white gloves. ये ड्रेस को भी अंडरलाइन कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Lomov का ये ड्रेसअप होता है, एक ड्रेस जैकेट वो पहने होता है और एक वाइट ग्लव्स पहना हुआ होता है। Chubukov rises to meet him, Chubukov खड़ा होता है उसे मिलने के लिए। अब देखिए, अब यहाँ से स्टार्ट होता है प्ले। चुबुकोव बोलते हैं, my dear fellow, whom do I see, Ivan Vasilievich, I am extremely glad. तो चुबुकोव Lomov को देख के बोलते हैं कि मेरे प्यारे, मैं आज किसे देख रहा हूँ, इवान वैसिलीविच को, काफ़ी खुशी हुई तुमसे मिलके। स्क्वीजेस his hand, अब ऐसे यहाँ पे टेढ़ा टेढ़ा मतलब इटैलिक्स में लिखा हुआ है ब्रैकेट में, इसका मतलब ये कोई एक्शन डिस्क्राइब कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे स्क्वीजेस his hand मतलब तो दोनों हाथ मिलाते हैं। Now this is a surprise my darling, how are you. फिर चुबुकोव Lomov को बोलते हैं कि तुमने तो सरप्राइज दे दिया यहाँ पे आके, कैसे हो तुम। Lomov बोलते हैं धन्यवाद, मैं ठीक हूँ, and how may you be getting on, और आप कैसे हैं, आपका कैसा चल रहा है। चुबुकोव बोलते हैं we just get along somehow my angel, thanks to your prayers and so on. बोलते हैं कि हमारा भी जैसे तैसे चल रहा है मेरे प्यारे, सब तुम्हारी दुआओं का असर है। बोलते हैं बैठ जाओ, sit down please do, now you know you shouldn't forget all about your neighbours. फिर बोलते हैं कि तुम्हें तो पता ही है, तुम्हें अपने पड़ोसियों को भूलना नहीं चाहिए, कभी कभी आते रहा करो my darling, मेरे प्यारे। My dear fellow, why are you so formal in your getup. अब चुबुकोव Lomov से पूछते हैं कि, कि तुम इतना फॉर्मल ड्रेस पहन के क्यों आए हुए हो। फॉर्मल ड्रेस मतलब यहाँ पे ड्रेस जैकेट वाइट ग्लव्स को बोला गया है, evening dress, gloves and so on, ठीक है। इवनिंग ड्रेस ऐसा ड्रेस को बोला जाता है जो अक्सर लोग शाम को पहनते हैं कोई फॉर्मल पार्टी में जाने के लिए। तो यहाँ पे जो Lomov है वो इवनिंग ड्रेस पहन के आया हुआ है, ग्लव्स पहना हुआ है। तो इसी पे चुबुकोव पूछते हैं कि तुम ऐसा ड्रेस पहन के क्यों आए हो इतना formal, can you be going anywhere my treasure. बोलते हैं कि मेरे प्यारे कहीं तुम जा रहे हो क्या। Lomov बोलते हैं no, I have come only to see you honoured Stepan Stepanovich. बोलते हैं कि नहीं नहीं, मैं तो सिर्फ आपसे ही मिलने के लिए आया हूँ, ऑनर्ड मतलब रेस्पेक्टेड स्टेपान स्टेपानोविच। चुबुकोव बोलते हैं then why are you in evening dress my precious. बोलते हैं कि तो फिर तुम इवनिंग ड्रेस में क्यों आए हुए हो। As if you are paying a New Year's Eve visit, ऐसा लगता है कि तुम न्यू ईयर के ईव के पार्टी में जा रहे हो।
अब यहाँ पे एक बात समझिएगा, ये ईव का मतलब क्या होता है? ईव का मतलब होता है इवनिंग बिफोर, ठीक है। तो यहाँ पे न्यू ईयर्स ईव बोला गया है। न्यू ईयर कब होता है? वन जनवरी। तो उसके पहले वाले इवनिंग मतलब थर्टी फर्स्ट का जो दिसंबर थर्टी फर्स्ट दिसंबर का जो इवनिंग है, इसी को बोला जाता है न्यू ईयर ईव। समझे इतना? कोई आपसे बोल रहा है इंडिपेंडेंस डे ईव, मतलब इंडिपेंडेंस डे फिफ्टीन अगस्त को होता है तो फोर्टीन अगस्त का इवनिंग को इंडिपेंडेंस डे ईव बोलेंगे। समझे इतना? चलिए, तो Lomov बोलते हैं well you see it's like this, takes his arm. तो Lomov क्या करते हैं कि देखिए चीज़ें कुछ ऐसी है, बात कुछ ऐसी है, इतना बोल के वो चुबुकोव का हाथ अपने हाथ में ले लेते हैं। I have come to you, बोला कि मैं तुम आपके पास इसलिए आया हूँ honoured Stepan Stepanovich to trouble you with a request, आपके पास एक रिक्वेस्ट लेकर आया हूँ। Not once or twice have I already had the privilege of applying to you for help and you have always so to speak. मतलब कि एक बार नहीं, दो बार नहीं, मेरे पास कई बार ऐसा मौका मिला है कि मैं आपसे हेल्प मांग सकूँ, लेकिन हर बार आप बोलने का मतलब है इतना बोल के वो रुक जाता है, ठीक है। डॉट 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 मतलब वहाँ पे रुक जाता है अचानक से। I must ask your pardon, मतलब कि मुझे माफ़ कीजिएगा, I am getting excited, मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ इसलिए ऐसा कुछ बोला जा रहा हूँ। I shall drink some water honoured Stepan Stepanovich, मुझे कुछ पानी पीना चाहिए, और इतना बोल के ड्रिंक्स, वो कुछ पानी पी लेता है, ठीक है। चुबुकोव बोलते हैं असाइड, असाइड मतलब मन में बोलते हैं, ठीक है, ये Lomov को नहीं बोलते हैं, अपने आप से बोल रहे हैं। He has come to borrow money, shan't give him any, मतलब कि पक्का ये पैसा मांगने के लिए आया है, एक रुपया इसे नहीं दूंगा। फिर अलाउड, अलाउड मतलब अब ये Lomov को बोलते हैं what is it my beauty, मतलब कि क्या हेल्प, क्या रिक्वेस्ट है तुम्हारा मेरे प्यारे। तो Lomov बोलते हैं you see honoured Stepanich, अब यहाँ पे देखिए ये नाम गड़बड़ कर दिया है, I beg pardon, माफ़ी भी मांगता है, स्टेपान ऑनरिच फिर से गड़बड़ कर दिया, I mean I am awfully excited. अब ये देखिए Lomov बोलता है कि आप देखिए नाम गड़बड़ प्रोनाउंस करता है, फिर माफ़ी मांग के फिर नाम प्रोनाउंस करने जाता है, फिर से गड़बड़ नाम प्रोनाउंस करता है स्टेपान ऑनरिच। सही नाम क्या है उसको ऐसा प्रोनाउंस करना है ऑनर्ड स्टेपान स्टेपानोविच। तो कभी ये प्रोनाउंस किया, कभी ऐसा प्रोनाउंस किया, तो ये दोनों गलत नाम है। तो ऐसा क्यों ये गलत प्रोनाउंस कर रहा है? क्योंकि he is awfully excited. Awfully बहुत बार आपसे एग्जाम में पूछा जा चुका है इसका मीनिंग क्या होता है। इसका मीनिंग होता है वेरी मच, ठीक है, याद रख लीजिएगा, यहाँ पे लिख लीजिएगा। तो वो बोल रहा है कि मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसलिए मेरे से ऐसा शब्द निकल रहा है, as you will please notice, और आप देख भी पा रहे हैं। In short you alone can help me, अगर थोड़े शब्दों में बोला जाए तो सिर्फ आप ही मेरी मदद कर सकते हैं, though I don't deserve it of course, लेकिन मैं आपके मदद के लायक नहीं हूँ, ये तो पक्का है। And haven't any right to count on your assistance, और मुझे कोई हक भी नहीं है कि मैं आपसे कोई उम्मीद मांग पाऊँ, ठीक है। काउंट ऑन मतलब डिपेंड ऑन, ठीक है।
Chubukov बोलते हैं oh don't go round and round it darling, spit it out well. बोलते हैं कि इतना गोल गोल बातें मत करो, क्लियर बोलो क्या बात है। Lomov बोलते हैं one moment this very minute, बोलते हैं कि एक मिनट मैं अभी बोलता हूँ। The fact is, अब वो बोलना स्टार्ट करता है, I have come to ask the hand of your daughter Natalya Stepanova in marriage. लेकिन मैं यहाँ पे आपकी बेटी का हाथ मांगने के लिए आया हूँ शादी के लिए। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिएगा, यहाँ पे इन मैरिज लिखा जाता है हमेशा, ठीक है। बहुत बच्चे गलती कर देते हैं यहाँ पे फॉर मैरिज लिख के, तो ये नहीं लिखिएगा, इन याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये रहा, आप पिक्चर में भी देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये है Natalya के पिताजी स्टेपान स्टेपानोविच चुबुकोव और ये है Ivan Vasilievich Lomov. Dress jacket, white gloves पहने हुए हैं, काफ़ी फॉर्मल गेटअप है, इवनिंग ड्रेस इसको बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इतना सुन के चुबुकोव काफ़ी खुश होते हैं, जॉयफुली बोलते हैं बाई जो, बोलता है कि अरे वाह, ये एक एक्सप्रेशन ऑफ सरप्राइज है, ठीक है। Ivan Vasilievich say it again, I didn't hear it at all, मतलब कि फिर से बोलो, मुझे ठीक से सुनाई नहीं दिया। Lomov फिर से बोलता है I have the honour to ask, इतना बोल के फिर से वो रुक जाता है, ठीक है। बोले कि मैं आपसे ये हेल्प मांग रहा हूँ कि, इतना बोल के रुक गया। क्यों क्यों रुक गया? क्योंकि चुबुकोव बीच में अब इंटरप्ट करते हुए बोलते हैं, उसको बात कंप्लीट नहीं करने देते हैं, ठीक है। वो खुद ही बोलते हैं my dear fellow I am so glad and so on, मतलब कि मेरे प्यारे मैं काफ़ी खुश हूँ। Yes indeed and all that sort of thing, हाँ मैं सच में काफ़ी खुश हूँ। इम्ब्रेसेस एंड किसेस Lomov, इतना खुश होता है चुबुकोव कि Lomov को गले लगा लेता है, उसे किस करता है। I have been hoping for it for a long time, मैं इसके बारे में काफ़ी दिनों से ये आशा कर रहा था कि ये रिश्ता तय हो जाए। It's been my continual desire, हमेशा से मेरा ये चाह रहा है कि तुम दोनों का रिश्ता फिक्स हो जाए। शेड्स अ टीयर, और इतना इमोशनल हो जाता है कि उसके आंखों से आंसू भी निकल आते हैं। And I have always loved you my angel as if you are my own son, और मैंने तुम्हें हमेशा अपने बेटे की तरह प्यार किया है। May God give you both his help and his love and so on and so much hope, मतलब कि भगवान तुम दोनों को अपना मदद दे, हेल्प दे और काफ़ी आशा दे। फिर इतना बोल के रुकता है, हाँ what am I behaving in this idiotic way for, फिर सोचता है कि मतलब बोलता है कि मैं इतना बेवकूफ़ों की तरह क्यों बिहेव कर रहा हूँ। I am off my balance with joy, off my balance मतलब वेरी एक्साइटेड, मतलब कि मैं खुशी से बैलेंस खो रहा हूँ अपना, ठीक है, काफ़ी एक्साइटेड हो रहा हूँ। एब्सोल्युटली ऑफ माई बैलेंस, एकदम ही मैं अपना बैलेंस खो रहा हूँ खुशी के मारे। Oh with all my soul I will go and call Natasha and all that, लेकिन मैं अभी जाता हूँ पूरे मन से और मैं बुला के लाता हूँ नताशा को। अब यहाँ पे तो नाम है Natalya, लेकिन यहाँ पे नताशा लिखा हुआ है। क्या तो ये एक्साइटेड एक्साइटमेंट में नाम गलत प्रोनाउंस कर रहे हैं, नहीं तो ये घर का नाम होगा Natalya का, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे कि चुबुकोव ने जब Lomov का ऑफर या फिर प्रपोजल सुना तो चुबुकोव का रिएक्शन कैसा था। तो ये सब आप अंडरलाइन कीजिएगा जैसे जैसे हम अंडरलाइन किए हैं। वो पहले Lomov को इम-, आ, गले लगाते हैं, फिर उसे किस करते हैं, इतना एक्साइटेड होते, इतना इमोशनल हो जाते हैं कि वो उनके आंखों से टीयर निकलता है, फिर वो दोनों को ब्लेस करते हैं, ठीक है, और फिर वो ऑफ बैलेंस हो जाते हैं विथ जॉय। ये सब बात याद रखिएगा। अब Lomov बोलता है ग्रेटली मूव्ड, काफ़ी भावुक हो जाता है Lomov भी और बोलता है honoured Stepan Stepanovich, do you think I may count on her consent. बोलता है कि आपको क्या लगता है कि मैं, आ, वो मेरे लिए, मुझसे शादी करने के लिए तैयार हो जाएगी। कंसेंट मतलब एग्री, एग्री करना, ठीक है, देखिए क्या वो एग्री करेगी इस बात पे। चुबुकोव बोलते हैं why of course my darling and as if she won't consent. मतलब कि हाँ क्यों नहीं मेरे प्यारे, और वो कंसेंट नहीं करेगी। शी इज़ इन लव, वो तुमसे प्यार में है। ईगार्ड, ईगार्ड मतलब सच में, ठीक है, कसम से। She is like a love sick cat, love sick cat मतलब ऐसा इंसान जो प्यार का भूखा हो, ठीक है, वो चाह रहा हो कि कोई इंसान उसे प्यार करे। तो यहाँ पे चुबुकोव बोलते हैं कि Natalya भी एक लव सिक कैट की तरह है। And so on, shan't be long, बोलते हैं कि ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, रुको थोड़ा देर, मैं अभी जाता हूँ, Natalya को बुला के लाता हूँ, और इतना बोल के एग्जिट। अब सीन से चुबुकोव चला गया है। अब उस ड्राइंग रूम में सिर्फ कौन है, Lomov है। अब Lomov बोलता है अपने से ही कि इट्स कोल्ड, बोलता है कि काफ़ी ठंड है यहाँ पे। I am trembling all over just as if I had got an examination before me. मैं पूरा काँप रहा हूँ जैसे कि मानो मेरे सामने कोई एग्जामिनेशन हो, मुझे कोई एग्जाम देना हो। The great thing is I must have my mind made up. तो बोलता है कि सबसे बड़ा बात तो ये है कि मुझे अपना माइंड फिक्स करना होगा। अपने से बात कर रहा है ये सब, ठीक है। If I give myself time to think, to hesitate, to talk a lot, to look for an ideal और for real love, then I will never get married. तो वो बोलता है कि अगर मैं अपने आप को टाइम दूँ सोचने के लिए, हिचकिचाने के लिए, थोड़ा बात करने के लिए, अगर मैं एक आइडियल ढूंढने में लग जाऊँ, ठीक है, एक मतलब परफेक्ट वाइफ ढूंढने के लिए लग जाऊँ या फिर सच्चा प्यार ढूंढने में लग जाऊँ, तो ऐसे मेरा कभी शादी ही नहीं होगा, इतना अगर हम नखरा करेंगे तो। ब्र इट्स कोल्ड, बोलता है कि काफ़ी ठंड है यहाँ पे। Natalya Stepanovna is an excellent housekeeper, not bad looking, well educated. अब यहाँ पे Natalya का कुछ क्वालिटीज़ बताया गया है। वो काफ़ी अच्छी हाउस कीपर है, घर को अच्छे से संभाल लेती है, उतनी बुरी भी नहीं दिखती है और काफ़ी पढ़ी लिखी भी है। What more do I want, और मुझे क्या चाहिए। But I am getting a noise in my ears from excitement. अब वो इतना एक्साइटेड है कि बोलता है कि मेरे कानों में कुछ आवाज़ें गूंज रही है।
Drinks, फिर कुछ पानी पीता है। And it's impossible for me not to marry, और वो बोलता है कि मेरे लिए शादी ना करना इम्पॉसिबल है, मतलब उसको शादी अब करना ही पड़ेगा। क्यों? तो देखिए इसके लिए वो दो रीज़न बताता है। In the first place I am already thirty five, a critical age so to speak. देखिए पहला रीज़न तो ये है कि मेरा उम्र थर्टी फाइव ईयर्स हो गया है और ये काफ़ी क्रिटिकल एज है, मतलब इस उम्र में शादी कर ही लेना चाहिए, ठीक है, नहीं तो कब बच्चा होगा पता चला वो पचास साल का हो गया और बच्चा अभी नर्सरी के जी में ही है, ऐसा कुछ ना हो जाए, ठीक है। तो ये पहला रीज़न है जिस वजह से वो शादी करने का कंपलसरी है उसके लिए अभी। और दूसरा रीज़न ये है कि in the second place I ought to lead a quiet and regular life. शादी करने के बाद लाइफ थोड़ा डिसिप्लिन हो जाएगा, ठीक है, एक शांत और रेगुलर लाइफ उसको जीने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दो रीज़न से वो सोच रहा है कि उसके लिए इम्पॉसिबल है शादी ना करना, मतलब उसको अब शादी करना ही पड़ेगा। फिर वो अपने बारे में कुछ और भी चीज़ बताता है, देखिए, I suffer from palpitations, I am excitable and always getting awfully upset. अब वो अपना शरीर के बारे में कुछ बताता है, बोलता है कि मैं पैल्पिटेशन से सफ़र करता हूँ। पैल्पिटेशन मतलब हार्ट बीट, कभी उसका हार्ट बीट काफ़ी एक्साइटेड, काफ़ी तेज़ हो जाता है और कभी-कभी उसका हार्ट बीट काफ़ी अपसेट, डाउन हो जाता है। तो ये पहला उसको एक टाइप का बीमारी है। At this very moment my lips are trembling and there's a twitch in my right eyebrow. देखिए अभी फ़िलहाल के लिए मेरे होंठ काँप रहे हैं और twitch in my right eyebrow, और मेरा जो दायां आईब्रो है उसमें क्या होता है, ट्विच, मतलब वो फड़फड़ाता है, फिलहाल हो रहा है मेरे साथ। But the very worst of all is the way I sleep. और सबसे बुरा चीज़ मेरे साथ तो ये है कि जिस तरीके से मैं सोता हूँ। I no sooner get into bed and begins to go and begin to go off when suddenly something in my left side gives a pull and I can feel it in in my shoulder and head. वो बोलता है कि जैसे ही मैं सोने के लिए जाता हूँ और जैसे ही मुझे हल्का हल्का नींद आता है, तभी अचानक से मेरे शरीर का लेफ्ट साइड में एक पुल, एक खिंचान सा महसूस होता है और वो जो पुल है वो मुझे शोल्डर से होते हुए हेड तक लगता है वो। तो इस वजह से मैं जंप करके उठ जाता हूँ। I jump up like a lunatic, walk about a bit and lie down again. Lunatic मतलब मैड पर्सन, इसको याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो मैं पागलों की तरह फिर जंप करके उठ जाता हूँ, फिर थोड़ा टहलता हूँ और फिर सोने की कोशिश करता हूँ। But as soon as I begin to get off to sleep there's another pull. लेकिन फिर जैसे ही मैं दूसरी बार भी सोने जाता हूँ फिर से एक पुल आता है शरीर में। This may and this may happen twenty times, और ऐसा लगभग बीस बार होता है मेरे साथ, ऐसा इतना उसको प्रॉब्लम है, ठीक है। तभी Natalya स्टेपानोवा कम्स इन। अब वो Natalya स्टेपानोवा आती है। अब सीन में सिर्फ दो लोग हैं, Natalya और Lomov. आप सोचेंगे चुबुकोव कहाँ गया, Natalya के पिताजी, तो वो कहीं शायद ऊपर ही है। अब चुबुकोव क्या किए, सिर्फ Natalya को भेज दिया कि जाओ तुम ही बात कर लो, ठीक है। तो दोनों का बातचीत में चुबुकोव दखल नहीं देना चाहते हैं, इसलिए वो अभी सीन में नहीं है।
Natalya बोलती है well there it's you and papa said go there a merchant come for his goods. तो Natalya Lomov को देख के बोलती है कि अच्छा तो तुम हो, और पापा ने कहा कि जाओ नीचे, कोई व्यापारी आया हुआ है अपने सामान को लेने के लिए। How do you do Ivan Vasilievich, मतलब कैसे हो तुम इवान। Lomov बोलते हैं how do you do honoured Natalya Stepanovna, देखिए मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं Natalya. Natalya बोलती है you must excuse my apron and negligee. ठीक है, बोलती है कि मेरे कपड़े को माफ़ करो। एप्रन मतलब जब कुकिंग करते वक्त जो पहना जाता है आगे में क्लोथ को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको एप्रन बोलते हैं। और नेगलिशे एक सॉफ्ट मटेरियल का बना हुआ एक लंबा सा गाउन होता है, आप इस पिक्चर में भी देख पा रहे हैं, ठीक है, इसको नेगलिशे बोलते हैं। बोलते हैं कि मैं ऐसा कपड़ा पहन के तुम्हारे सामने आ गई तो उसके लिए मुझे माफ़ की करना। We are shelling peas for drying, हम मटर छुड़ा रहे थे सुखाने के लिए। Why haven't you been here for such a long time, पूछती है कि बहुत दिनों बाद आए, इतने दिनों से क्यों नहीं आए थे। सिट डाउन, फिर दोनों बैठ जाते हैं। Won't you have some lunch, थोड़ा खाना खा लो। Lomov बोलता है no thank you, I I have had all some already. देखिए नहीं नहीं thank you, मैं कुछ खा के आया हुआ हूँ। Natalya बोलती है then smoke, तो कुछ धूम्रपान कर लो, सिगरेट पी लो, ठीक है, बीड़ी तो पियेंगे नहीं। Here are the matches, ये लो सलाई, ठीक है, कुछ P low. The weather is splendid now but yesterday it was so wet that the workman didn't do anything at all day. बोलता है कि आज का वेदर काफ़ी अच्छा है। अब ये होता है, ठीक है, जब बात करने को कुछ ना मिले तो मौसम के ऊपर बात करना चाहिए, ठीक है। तो ये आप भी याद रखिएगा, जब भी आप कहीं भी किसी के साथ भी जाए, कुछ बात करने को ना हो, ऑकवर्ड साइलेंस हो, तो उस सिचुएशन में वेदर के बारे में बात करना सेफ ऑप्शन होता है, ठीक है। तो Natalya बोलती है कि आज का वेदर काफ़ी अच्छा है, लेकिन कल इतना वेट मतलब इतना बारिश हुआ कि जो वर्कमैन थे उन्होंने कुछ नहीं किया सारा दिन। How much hay have you stacked, hay मतलब सूखा घास, मतलब घास फूस, ठीक है, मतलब कि कितना घास फूस तुमने स्टैक मतलब स्टॉक किया हुआ है। Just think I felt greedy and had a whole field cut and now I am not at all pleased about it because I am afraid my hay may rot. बोलती है कि तुम ज़रा सोचो, मुझे कल लालच आ गया था, मतलब कुछ दिन पहले लालच आ गया था और मैंने सारा जो फील्ड में घास था वो सब कटवा दिया, और आज मैं खुश नहीं हूँ क्योंकि मुझे डर है क्योंकि कल की बारिश की वजह से वो सारा जो हे है वो कहीं सड़ ना जाए, ठीक है। I ought to have waited a bit, मुझे थोड़ा और इंतज़ार करना चाहिए था। बट व्हाट्स दिस, लेकिन ये क्या, why are you in evening dress, तुम इवनिंग ड्रेस पहन के क्यों आए हुए हो। वेल I never, बोलते कि मैं तो कभी नहीं पहनती इवनिंग ड्रेस और इसमें जाती भी नहीं। Are you going to a ball और what, ball मतलब फॉर्मल पार्टी, कोई क्या कोई फॉर्मल पार्टी में जा रहे हो। Though I must say you look better, लेकिन मानना पड़ेगा तुम अच्छा दिख रहे हो इसमें। Tell me why are you, why are you got up like, like that, देखिए बताओ तुम ऐसा क्यों कपड़ा पहन के आए हुए हो।
Lomov काफ़ी एक्साइटेड हो जाता है ये सुन के और बोलता है you see honoured Natalya Stepanovna the fact is I have made up my mind to ask you to hear me out. मतलब कि बात यह है कि मैंने अपना माइंड बना लिया है कि मैं तुमसे कुछ कहूँगा। Of course you will be surprised, तो ये बात तो तय है कि तुम थोड़ा सरप्राइज हो जाओगी मेरी बातों को सुन के, एंड परहैप्स इवन एंग्री, हो सकता है आप गुस्से भी हो जाओ मेरी बातों को सुन के। बट अ, इतना बोल के फिर से वो रुक जाता है और असाइड मतलब खुद से बोलता है इट्स ऑफुली कोल्ड, काफ़ी ठंड है आज, मतलब <laughs> ठीक है। चलिए आगे देखते हैं Natalya क्या बोलती है। What's the matter pause well, देखिए बात क्या है ठीक से बताओ। Lomov बोलता है I shall try to be brief, मैं काफ़ी कम शब्दों में बोलूँगा। You must know honoured Natalya Stepanovna that I have long since my childhood in fact had the privilege of knowing your family. देखिए मैं शॉर्ट में बताऊंगा, मैं काफ़ी दिनों से इनफैक्ट बचपन से मुझे ये मौका मिला है कि मैं तुम्हारी फैमिली को अच्छे से जान पाऊँ, ठीक है, मतलब काफ़ी अच्छे से जानता हूँ तुम्हारी फैमिली को। My late aunt and her husband, from whom as you know I inherited my land, always had the greatest respect for your father and your late mother. मेरी मरी हुई आंटी और उनके हस्बैंड, जो कि पता है तुम्हें कि मैंने उनसे ही अपना लैंड को इनहेरिट किया है, मतलब उन्हीं का संपत्ति मुझे मिला है। Always had the greatest respect, हमेशा से ही इन दोनों के मन में काफ़ी रेस्पेक्ट रहा है तुम्हारे पिताजी और तुम्हारी मरी हुई मम्मी के लिए। The Lomovs and the Chubukovs have always had the most friendly and I might almost say the most affectionate regard for each other. Lomov परिवार और चुबुकोव परिवार हमेशा से ही काफ़ी फ्रेंडली रहे हैं और काफ़ी प्यार भरा मतलब रिस्पेक्ट रहा है एक दूसरे के लिए दोनों के मन में। And as you know my land is a near neighbour of yours, और तुम्हें पता ही है कि मेरा लैंड भी तुम्हारे लैंड के एकदम बगल में है। You will remember that my oxen meadows touch your beech woods. अब यहाँ पे दो लैंड का नाम बताया गया है, एक है ऑक्सन मेडोज। ऑक्सन मेडोज मतलब ऐसा घास का मैदान जहाँ पे, अ, जो एनिमल्स है वो ग्रेज करते हैं, ठीक है, ऐसा grass land for animals to graze. और ब्रीच वुड आप ये पिक्चर में देख पा रहे हैं, ऐसा लैंड जहाँ पे इस टाइप के ट्री ग्रो किए जाते हैं। तो Lomov बोलता है कि तुम्हें तो पता ही है कि मेरा जो ऑक्सन मेडो ज़मीन है वो तुम्हारे ब्रीचवुड वाले ज़मीन को टच करता है। अब इसी पे बवाल खड़ा होगा। देखिए Natalya बोलती है excuse my interrupting you, you say my oxen meadows but are they yours. तो Natalya बोलता है कि माफ़ करना मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, तुमने अभी कहा मेरा ऑक्सन मेडोज, क्या तो वो ऑक्सन मेडोज तुम्हारा है? Lomov बोलता है हाँ मेरा है। Natalya बोलती है what are you talking about, oxen meadows are ours not yours. देखिए ये तुम क्या बोल रहे हो, ऑक्सन मेडो तो हमारा है तुम्हारा नहीं।
Lomov बोलता है no mine honoured Natalya Stepanovna. बोलता है कि नहीं नहीं हमारा है रेस्पेक्टेड Natalya. तो Natalya बोलती है well I never knew that before. बोलता है कि हाँ ऐसा है, मुझे तो पता ही नहीं था। How do you make that out, कि तुम्हें कैसे पता चला कि वो ज़मीन तुम्हारा है? Lomov बोलता है how, I am speaking of those oxen meadows which are wedged in between your birchwoods and the burnt marsh. मतलब कि कैसे क्या पता चला, मैं उस ऑक्सन मेडो के बारे में बात कर रहा हूँ जो वेज्ड इन बिटवीन मतलब दोनों दो ज़मीन के बीच में है, ब्रिचवुड और बर्न्ट मार्श इन दोनों ज़मीन के बीच में है, उस ऑक्सन मेडोज का बात कर रहा हूँ। मार्श एक टाइप का वेटलैंड होता है, ठीक है, wet muddy area of land, जिसको मार्श लैंड बोलते हैं। Natalya बोलती है yes yes they are ours, मतलब कि हाँ हाँ मैं भी उसी ऑक्सन मेडोज के बारे में बोल रही हूँ, वो हमारे हैं। Lomov बोलता है no you are mistaken honoured Natalya Stepanovna, they are mine. बोलता है कि रेस्पेक्टेड Natalya तुम गलत बोल रही हो, तुमसे कुछ भूल हो रही है, वो ज़मीन हमारा है। Natalya बोलती है just think Ivan Vasilievich, how long have they been they been yours. बोलता है कि ज़रा सोच के बताओ इवान कि वो ज़मीन कब से तुम्हारा है। Lomov बोलता है how long, as long as I can remember. बोलता है कि कितने लंबे से क्या, जब से मुझे याद है, जब से मैंने अपना होश संभाला है तब से मुझे पता है कि वो ज़मीन हमारा है। कौन सा ज़मीन? ऑक्सन मेडोज, ठीक है, याद रखिएगा। Natalya बोलती है really you won't get me to believe that. मतलब कि सच में तुम मुझे विश्वास नहीं दिला सकते कि वो ज़मीन तुम्हारा है। Lomov बोलता है but you can see from the documents honoured Natalya Stepanovna. मतलब कि तुम डॉक्यूमेंट से देख सकती हो, उसमें तो प्रूफ है। Oxen meadows it's true were once the subject of dispute but now everybody knows that they are mine. Oxen meadows ये सच बात है कि एक ज़माने में ये एक विवाद का जड़ था, ठीक है, लेकिन आज सबको पता है कि वो ज़मीन मेरा है। There is nothing to argue about that, उसके बारे में तो कोई आर्ग्यू करने का सवाल ही नहीं उठता है। You see my aunt's grandmother gave the free use of these meadows in perpetuity to the peasants of your father's grandfather in return for which they were to make bricks for her. अब ये चीज़ को समझिएगा यहाँ पे, देखिए Lomov बोलता है कि देखो मेरी आंट की जो ग्रैंड मदर थी, ठीक है, उन्होंने इस ऑक्सन मेडोज का जो ज़मीन है इसका फ्री यूज़ करने के लिए तुम्हारे फादर के ग्रैंडफादर के पीजेंट को दे दिया था। पीजेंट मतलब फार्मर। एक बार फिर से समझ में नहीं आया, देखिए Lomov के एंट की जो ग्रैंड मदर थी उन्होंने इस ऑक्सन मेडोज को तुम्हारे पिता के ग्रैंडफादर को दे दिया था, ठीक है, फ्री यूज़ करने के लिए। और कैसे दिया था? इन परपेचुअटी। परपेचुअटी मतलब फॉर फॉर एवर या फिर फॉर ऑल टाइम, हमेशा के लिए वो ज़मीन तुम्हारे पिताजी के ग्रैंडफादर को दे दिया था, ठीक है। लेकिन बदले में क्या करना था? In return for which they were to make bricks for her. बदले में क्या करना था कि ये तुम्हारे फादर के जो ग्रैंडफादर के पीजेंट्स थे, जो फार्मर्स थे, उन्हें बदले में ब्रिक्स बना के देने होते थे मेरी आंट के ग्रैंड मदर को। समझ रहे बात क्या कह रहा है इतना? चलिए The peasants belonging to your father's grandmother had the free use of the meadows for forty years. तो तुम्हारे पिताजी के जो ग्रैंडफादर थे, उनके जो पीजेंट्स थे, उन्होंने इस ऑक्सन मेडोज का फ्री यूज़ किया चालीस साल तक। And had got into the habit of regarding them as their own, और उन्हें आदत पड़ गया कि वो ज़मीन को अपना वो बोलते रहे। When it happened that, और जब ऐसा हुआ, फिर डॉट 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 वो रुक जाता है और Natalya बीच में कुछ बोलती है। No it isn't all at all like that, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, Natalya बोलती है। Both grandfather and great grandfather reckoned that their land extended to Burnt Marsh, which means that Oxen Meadows were ours. बोलता है, Natalya बोलती है कि मेरे दादाजी और परदादाजी दोनों ने ही रिकॉर्ड, रिकॉर्ड मतलब एस्टिमेटेड, ठीक है, दोनों ने ही ये एस्टिमेट किया था कि उनका जो लैंड है वो कहाँ तक जाता है, बर्न्ट मार्श तक जाता है। इसका मतलब ऑक्सन मेडोज हमारा हुआ इस हिसाब से। तो अब स्ट्रक्चर ज़रा समझिएगा, ठीक है। यहाँ पे है मान लीजिए बर्न्ट मार्श और यहाँ पे है ब्रीचवुड, और इस दोनों ज़मीन के बीच में है ऑक्सन मेडोज, ठीक है। तो वही बोल रही है कि हमारा ज़मीन कहाँ तक जाता है, बर्न्ट मार्श तक जाता है। इसका मतलब ऑक्सन मेडोज भी किसका हो गया इस हिसाब से, इन लोग का हो गया, Natalya लोग का, ठीक है। I don't see what's there to argue about, it's simply silly. मतलब कि मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें आर्ग्यू करने का सवाल कहाँ से आ रहा है, ये तो एकदम बचपना हो गया इसके ऊपर आर्ग्यू करना। Lomov बोलता है I will show you the documents Natalya Stepanovna, देखिए मैं तुम्हें डॉक्यूमेंट दिखा सकता हूँ। Natalya बोलती है no you are simply joking और मेकिंग फन ऑफ मी, नहीं नहीं तुम मजाक कर रहे हो क्या, तो नहीं तो मेरा मजाक उड़ा रहे हो। What a surprise, कितना अच्छा सरप्राइज है ये। We have had the land for nearly three hundred years and then we are suddenly told that it isn't ours. बोलती है कि हमें ये ज़मीन हमारा तीन सौ साल से है और हमें अचानक से बोल दिया जाता है कि ये ज़मीन हमारा नहीं है, तो ये काफ़ी अच्छा सरप्राइज़ है हमारे साथ। तो Ivan Vasilievich, I can hardly believe my own ears, मतलब कि इवान मुझे अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा है। This meadows aren't worth much to me, ये मेडोज का ज़्यादा मूल्य नहीं है मेरे नज़र में, ज़्यादा दाम का नहीं है। They only come to five desatins and are worth perhaps three hundred roubles, but I can't stand unfairness. बोलते कि ये ज़मीन तो मुश्किल से पाँच डेसाटिन्स का होगा। डेसाटिन्स लैंड का मेजरमेंट यूनिट है, ठीक है। जैसे इंडिया में कट्ठा होता है, बीघा होता है, वैसे यहाँ पे डेसाटिन्स चलता है रशिया में, और इनका जो दाम है वो लगभग तीन सौ रूबल्स के पास होगा। तो रूबल्स करेंसी हो गया वहाँ का, ठीक है। तो तीन सौ, जैसे यहाँ यहाँ पे रुपया होता है वहाँ पे रूबल्स चलता है, तो तीन सौ रूबल्स ज़्यादा नहीं होगा। But I can't stand unfairness, बोलता है कि ज़मीन उतना कीमती नहीं है लेकिन फिर भी मुझे अनफेयरनेस बर्दाश्त नहीं होता है, Natalya ऐसा बोलती है। Say what you will, I can't stand unfairness, बोला कि तुमको जो मन में आता है वो बोलो, लेकिन मैं अनफेयरनेस बर्दाश्त नहीं करूँगी।
Lomov बोलता है hear me out I implore you, लेकिन मेरी बात तो सुनो ठीक से। इम्प्लोर यू मतलब रिक्वेस्ट यू, मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ, पहले मेरी बात सुन लो। The peasants of your father's grandfather, as I have already had the honour of explaining to you, used to bed used to bake bricks for my aunt's grandmother. वो फिर से वही बात बोलता है कि तुम्हारे पिताजी के दादाजी के जो पीजेंट्स थे, ठीक है, वो क्या करते थे, ब्रिक्स बनाते थे मेरी आंट की ग्रैंड मदर के लिए, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले ही एक्सप्लेन कर दिया। Now my aunt's grandmother wishing to make them a pleasant, और जिसकी बदली में मेरी आंट की जो ग्रैंड मदर थी उन्हें कुछ सरप्राइज देना चाहती थी, इसलिए फिर इतना बोल के वो रुक जाता है। Natalya बोलती है I can't make head और tail of all this about aunts and grandfathers and grandmothers, लेकिन मुझे कांट मेक हेड और टेल मतलब कुछ समझ में नहीं आना, ठीक है, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम क्या आंट और क्या ग्रैंडफादर और क्या ग्रैंड मदर बोल रहे हो। The meadows are ours that's all, वो मेडोज हमारा है, बात खत्म। Lomov बोलता है माइन, नहीं मेरा है। Natalya बोलती है आर्स, मेरा है, हमारा है। You can go on proving it for two days on end, you can go and put on fifteen dress jackets, but I will tell you they are ours ours ours. Natalya बोलती है कि तुम उसको दो दिन तक ऐसे ही बोलते रहो, कितना भी प्रूव कर लो, तुम चाहे ऐसे फिफ्टीन ड्रेस जैकेट पहन के आ जाओ, कितना भी फॉर्मल ड्रेसअप पहन के आ जाओ, लेकिन ये ज़मीन हमेशा से हमारा था और हमारा ही रहेगा। I don't want anything of yours and I don't want to give anything of mine, so there. बोलता है कि मुझे तुम्हारा कुछ नहीं चाहिए और मैं अपना भी कुछ नहीं देना चाहती तुम्हें, सो देयर। तो बात कुछ ऐसा है। Lomov बोलता है Natalya Stepanovna, I don't want the meadows but I am acting on principle. Lomov बोलता है कि मुझे भी ज़मीन नहीं चाहिए, लेकिन मैं भी प्रिंसिपल पे, सिद्धांत पे अड़ा हुआ हूँ, ठीक है। If you like I will make you a present of them, अगर तुम्हें पसंद है तो मैं तुम्हें वो ज़मीन गिफ्ट के रूप में दे सकता हूँ। Natalya बोलती है I can make you a present of them myself, लेकिन मैं तो तुम्हें खुद वो ज़मीन तुम्हें प्रेजेंट में दे दूँ, बिकॉज दे आर माइन, क्योंकि वो ज़मीन मेरा है। Your behaviour Ivan Vasilievich is strange to say the least, तुम्हारा जो बिहेवियर है इवान, कम से कम शब्दों में बोला जाए तो वो काफ़ी अजीब सा बिहेवियर है। Up to this we have always thought of you as a good neighbour, a friend. आज तक तो हम तुम्हें एक काफ़ी अच्छा पड़ोसी मान के चल रहे थे, एक दोस्त मान के चल रहे थे। Last year we lent you our threshing machine, पिछले साल तो मैंने, हमने तुम्हें एक थ्रेशिंग मशीन भी आ, दिया था, ठीक है। थ्रेशिंग मशीन एक घास काटने वाला मशीन होता है। Although on that account we had to put off our own threshing till November, और हम लोग, हम लोगों ने तुम्हें वो थ्रेशिंग मशीन दे दिया जिस वजह से हमें अपना थ्रेशिंग नवंबर तक टालना पड़ा। But you behave to us as if we we were gypsies, लेकिन तुम ऐसे बिहेव कर रहे हो जैसे मानो हम जिप्सीज हो। जिप्सीज मतलब ऐसे लोग जिनका अपना घर ज़मीन नहीं होता है, ठीक है, बंजारे लोग। तुम ऐसे बिहेव कर रहे हो मानो हम बंजारे लोग हैं। Giving me my own land indeed, मुझे ही मेरा ही ज़मीन दे रहे हो। No really that's not at all neighbourly, लेकिन नहीं नहीं, ये पड़ोसी वाला हरकत तो एकदम नहीं है। In my opinion it's even impudent if you want to know, और मेरे विचार में तो ये तुम्हारा जो बिहेवियर है ये इम्प्यूडेंट है। इम्प्यूडेंट मतलब वेरी रूड, निर्लज, ठीक है। अगर तुम्हें सुनना ही है तो सुनो।
Lomov बोलता है then you make out that I am a land grabber, like तुम तो तुम कह रही हो कि मैं एक लैंड ग्रैबर हूँ, ज़मीन हथियाने वाला इंसान हूँ। Madam, never in my life have I grabbed anybody else's land and I shan't allow anybody to accuse me of having done so. Like madam, मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी किसी का लैंड नहीं छीना है और मैं किसी को ये अलाउ भी नहीं करूँगा कि वो मुझे ऐसा, मुझ पर ऐसा आरोप लगाए। Quickly steps to the carafe and drinks more water. फिर जल्दी से जाता है, कराफ मतलब एक ग्लास कंटेनर होता है, इसमें पानी रखा होता है, वहाँ से पानी पी लेता है। मतलब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लोग पानी पी पी के लड़ाई कर रहे हैं, ठीक है। ऑक्सन मेडोज आर माइन, और पानी पीने के बाद बोलता है कि वो ऑक्सन मेडोज मेरा है। Natalya बोलती है it's not true, they are ours, मतलब कि ये सही बात नहीं है, वो हमारा है। Lomov बोलता है मेरा है। तो ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे नोकझोंक हो रहा है। ये है हमारे इवान और ये है Natalya. Natalya बोलती है it's not true, I will prove it, I will send my mowers out to the meadows this very day. बोलता है कि नहीं, ये सही बात नहीं है, मैं इसे साबित कर सकती हूँ, मैं आज ही मोअर्स भिजवाऊंगी। मोअर्स क्या होता है? अ ग्रास कटिंग मशीन होता है, ठीक है, आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं। तो मैं उस मेडोज़ में आज ही मोअर्स भिजवाऊंगी और घास को काट डालूंगी, इसके जरिए मैं प्रूफ कर दूंगी कि वो मेडोज़ मेरा है, हमारा है। Lomov बोलता है व्हाट, क्या? Natalya बोलती है my mowers will be there this very day, मतलब आज ही के आज ही मेरे मोअर्स वहाँ पे होंगे। Lomov बोलता है I will give it to them in the neck. Give it to them in the neck का मतलब होता है, uh, टू पनिश करना किसी को, ठीक है। तो बोलता है कि भेजो तो ज़रा दम है तो मैं उसे तोड़ दूंगा, नहीं तो मैं किसी को मार दूंगा। Natalya बोलता है you dare, मतलब कि हिम्मत है तो करके दिखाओ, खबरदार। Lomov बोलता है क्लचेस एट his heart, ठीक है, मतलब अपने दिल को पक्षी, उसको हार्ट में काफ़ी तेज़ पैल्पिटेशन हो रहा है, इस वजह से वो अपने हार्ट को पकड़ लेता है और बोलता है ऑक्सन मेडोज आर माइन, मतलब वो मेरा है, you understand mine, समझी तुम, वो ऑक्सन मेडोज मेरा है। Natalya बोलती है प्लीज़ don't shout, चिल्लाओ मत। You can shout yourself hoarse in your own house but here I must ask you to restrain yourself. मतलब कि तुम अपने घर में इतना चिल्लाना कि तुम्हारा आवाज़ होर्स हो जाए। होर्स का मतलब होता है रफ वॉइस, आवाज़ तुम्हारा फट जाए इतना तुम चिल्लाना घर में, लेकिन यहाँ चूंकि ये मेरा घर है इसलिए मैं तुम्हें ये बोल सकती हूँ कि तुम यहाँ पे शांत रहो।
Lomov बोलता है if it wasn't madam for this awful excruciating palpitation, if my whole inside wasn't upset, I would talk to you in a different way. बोलता है कि अगर मेरे अंदर ये ऑफुल, ऑफुल मतलब वेरी uh, मच, ठीक है, एक्सक्रूशिएटिंग, एक्सक्रूशिएटिंग का मतलब होता है अनबियरेबल या फिर इंटेंस, काफ़ी तेज़ जो मेरे अंदर पैल्पिटेशन अगर नहीं हो रहा होता ना, अगर मेरा पूरा अंदर का शरीर अपसेट नहीं होता ना, तो मैं आज तुमसे अलग तरीके से ही बात कर रहा होता। फिर इतना पे येल्स, चिल्ला के बोलता है ऑक्सन मेडोज आर माइन, वो मेरा है। Natalya बोलती है आर्स, Lomov माइन, फिर Natalya आर्स, फिर Lomov माइन। अब ऐसे झगड़ा चलने लगा। तभी एंटर चुबुकोव। अब चुबुकोव इस सीन में एंटर करते हैं और बोलते हैं what's the matter, what are you shouting for, क्या बात है, क्यों तुम दोनों चिल्ला रहे हो इतना। Natalya बोलती है पापा please tell this gentleman who owns Oxen Meadows, we or he. बोलती है कि पापा इस जेंटलमैन को बताइए कि ऑक्सन मेडोज किसका है, हमारा या फिर इनका। तो चुबुकोव बोलते हैं Lomov को कि darling the meadows are ours, बोलते कि प्यारे वो मेडोज तो हमारा है। Lomov बोलता है but please Stepan Stepanovich how can they be yours, बोलता कि प्लीज़ आप कैसे सोचिए कि वो कैसे आपका हो सकता है। Do be a reasonable man, एक समझदार व्यक्ति की तरह सोचिए। अब वो पूरा चीज़ बताएगा। My aunt's grandmother gave the meadows for the temporary and free use of your grandfather's peasants. देखिए मेरी आंट की जो ग्रैंड मदर थी उन्होंने इस मेडोज को टेम्पररी के लिए फ्री यूज़ करने के लिए दिया था, हमेशा के लिए नहीं दिया था, ठीक है। किसको दिया था? आपके ग्रैंडफादर के पीजेंट को दिया था। The peasant use that use the land for forty years, और उन पीजेंट्स ने उनको उस लैंड को चालीस साल तक यूज़ किया और उनको आदत लग गया, got accustomed to it as if it was their own, उनको ये आ, लगने लगा कि वो ज़मीन उनका ही है। When it happened that, और जब ऐसा हुआ तब फिर इतना बोल ही रहा था कि चुबुकोव बीच में इंटरप्ट करते हुए बोलते हैं एक्सक्यूज़ मी माई प्रीसियस, बोलता है कि माफ़ करना मेरे प्यारे, you forget just this, तुम एक चीज़ भूल रहे हो, that the peasants didn't pay your grandmother and all that because the meadows were in dispute. एक चीज़ तुम भूल रहे हो और वो चीज़ ये है कि पीजेंट्स ने तुम्हारी ग्रैंड मदर को कुछ पे नहीं किया था क्योंकि वो मेडोज क्या था, डिस्प्यूट, मतलब विवाद का जड़ था, कंफर्म नहीं हो पा रहा था कि वो मेडोज किसका है, इसलिए हमारे पीजेंट्स ने आपकी ग्रैंड मदर को कुछ पे नहीं किया था। बात ये है। And now everybody knows that they are ours, और आज सबको पता है कि वो मेडोज किसका है, हमारा है। यहाँ पे आप समझे ना, पीजेंट्स ने ग्रैंड मदर को क्यों नहीं पे किया, क्योंकि वो मेडोज डिस्प्यूट में था। अगर ये कंफर्म होता कि ये मेडोज इस ग्रैंड मदर का ही है तब ये पीजेंट्स उसको ज़रूर पैसा दे के लिए होते। तो पीजेंट्स ने उनको पैसा इसलिए नहीं दिया क्योंकि ये मेडोज विवाद का जड़ था, पता नहीं था कि ये मेडोज किसका है, ठीक है।
It means, और आज सबको पता है कि ये ज़मीन हमारा है। It means that you haven't seen the plan. इसका मतलब, और तुम इतना आर्ग्यू कर रहे हो, इसका मतलब यही है कि तुमने अभी तक प्लान नहीं देखा है, ज़मीन का प्लान होता है, ठीक है, वो नहीं देखा है। Lomov बोलते हैं I will prove it, I will prove to you that they are mine, मैं प्रूव कर दूंगा कि वो ज़मीन मेरे हैं। चुबुकोव बोलते हैं you won't prove it my darling, बोलता है कि तुम नहीं प्रूव कर सकते हो मेरे प्यारे। Lomov बोलता है I shall, मैं कर दूंगा। चुबुकोव बोलते हैं dear one why yell like that, बोलता है कि प्यारे इतना चिल्ला क्यों रहे हो, चीख क्यों रहे हो। You won't prove anything just by yelling, सिर्फ चीख के चिल्ला के तो कुछ प्रूव नहीं कर सकते हो ना तुम। I don't want anything of yours and don't intend to give up what I have, मुझे तुम्हारा कुछ नहीं चाहिए और मुझे अपना भी कुछ नहीं देना है तुम्हें। Why should I, और मैं तुम्हें दूँ भी क्यों। And you know my beloved that if you propose to go on arguing about it I would much sooner give up the meadows to the peasants than to you there. बोलता है कि और तुम मेरे प्यारे एक बात ये भी समझ लो कि अगर तुम ऐसे ही आर्ग्यू करते रहे तो मैं वो मेडोज अपने पीजेंट्स को दे दूंगा, ना कि तुमको, ठीक है, समझे कि नहीं। तो Lomov बोलता है I don't understand, मैं नहीं समझा। How have you the right to give away somebody else's property, मतलब कि आपके पास ये राइट कब से आ गया कि आप दूसरों की प्रॉपर्टी किसी और को देंगे। एक तो वो प्रॉपर्टी मेरा, आप बोल रहे हैं कि मेरा को ना दे के किसी और को देंगे, ये कैसे हो सकता है। चुबुकोव बोलते हैं you may take it that I know whether I have the right और नॉट, बोलता है कि तुम जैसे भी सोचो मेरे पास राइट है या फिर नहीं है, because young man I am not use to being spoken to in that tone of voice and so on. बोलता है कि क्योंकि नौजवान इंसान तुम ये समझ लो कि मुझे इस तरीके का टोन में कोई बात करे मुझसे, ये उसको इसका मुझे आदत नहीं है, ठीक है, ऐसा मुझे सुनना पसंद नहीं है। I young man am twice your age, मैं तुम्हारी उम्र का दो गुना का हूँ, ठीक है, तुमसे डबल एज का हूँ। And ask you to speak to me without agitating yourself and all that, और मैं तुम्हें ये बोल रहा हूँ कि तुम मेरे से सिर्फ नॉर्मल वॉइस में बात करो, बिना गर्मी दिखाए, ठीक है। Lomov बोलता है no you just think I am a fool and want to have me on, लेकिन नहीं नहीं, आप तो मेरे को एक बेवकूफ़ समझ के रखे हुए हैं और just want to have me on. Have me on का मतलब होता है मतलब try to make someone believe something that is untrue, मतलब किसी को पट्टी पढ़ाना, आप मुझे पट्टी पढ़ा रहे हैं। You call my land yours and then you want me to talk to you calmly and politely. एक तो आप मेरी ज़मीन को अपना बताते हैं और उसके बाद आप मेरे से ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मैं आपसे काफ़ी शांति से और काफ़ी प्यार से बात करूं। Good neighbours don't behave like that, मतलब कि अच्छे पड़ोसी कभी ऐसे आपकी तरह बिहेव नहीं करते हैं। Stepan Stepanovich, you are not a neighbour, you are a grabber. आप पड़ोसी नहीं है, आप ग्रैबर है, मतलब ज़मीन हथियाने वाला इंसान है। चुबुकोव बोलते हैं what's that, what did you say, मतलब क्या कहा तुमने। Natalya बोलती है पापा send the mowers out to the meadows at once, मतलब कि पिताजी आज ही उस मेडोज पे मोअर्स भिजवाइए। याद है मोअर्स, ग्रास कटिंग मशीन, ठीक है।
चुबुकोव बोलते हैं what did you say sir? तो चुबुकोव अभी भी इस बात को नहीं भूले हैं। जब Lomov ने चुबुकोव को ग्रैबर कहा तो चुबुकोव को काफ़ी बुरा लग गया, ठीक है। तो वो फिर से पूछते हैं चुबुकोव की what did you say sir, ये क्या कहा आपने? Natalya बोलती है Oxen Meadows are ours and I shan't give them up, shan't give them up, shan't give them up. तो Natalya फिर से बोलती है कि ऑक्सन मेडोज हमारा है और मैं नहीं दूंगी, नहीं दूंगी, नहीं दूंगी। Lomov बोलता है will see, I have the matter taken to court and then I will show you. बोलता है कि देख लेंगे, मैं इस पूरे मुद्दे को कोर्ट में ले जाऊंगा और फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि वो किसका है। चुबुकोव बोलते हैं to court, you can take it to court and all that. तो चुबुको ये, चुबुकोव को ये बात भी काफ़ी बुरा लग जाता है। बोलते हैं कि कोर्ट में ले जाओगे, ले जाओ कोर्ट में, you can, तुम ले जा सकते हो कोर्ट में। I know you, मैं तुम्हें जानता हूँ, you are just on the look out for a chance to go to court, तुम सिर्फ मौका ढूंढ रहे थे कि कैसे तुम्हें कोर्ट जाने का मौका मिले। And all that, you pettifogger. Pettifogger मतलब एक ऐसे लॉ प्रैक्टिशनर या फिर ऐसे वकील को बोलते हैं जो छोटा मोटा केस लेता हो, मामूली वकील जिसको बोल सकते हैं। लेकिन तुम एक मामूली से वकील हो। All your people were like that, तुम्हारे खानदान में जितने भी लोग थे सब तुम्हारी तरह ही थे, ऑल ऑफ देम, सभी के सभी। Never mind about my people, the Lomovs have all been honourable people. तो Lomov बोलता है कि आप मेरे लोगों के बारे में कुछ मत कहिए, Lomov हमेशा से ही इज्जतदार लोग रहे हैं। And not one has ever been tried for embezzlement, और उनमें से किसी ने भी कभी भी इम्बेजलमेंट का कोशिश नहीं किया। इम्बेजलमेंट का मतलब होता है चोरी करना, ठीक है, स्टीलिंग, लाइक योर ग्रैंडफादर, आपके दादाजी की तरह किसी ने भी चोरी का प्रयास नहीं किया। अब चुबुकोव बोलता है you Lomovs have had lunacy in your family, all of you, मतलब कि तुम Lomovs का परिवार में लुनेसी मतलब मैडनेस, पागलपन है सभी में। Natalya बोलती है ऑल ऑल ऑल, हाँ सभी के सभी पागल है। चुबुकोव बोलते हैं your grandfather was a drunkard, तुम्हारे दादाजी जो थे वो पियक्कड़ थे। And your younger aunt Nastasia Mehelnova ran away with an architect and so on. और बोलती है कि, बोलते हैं कि तुम्हारी जो छोटी आंट थी नस्तासिया, वो एक आर्किटेक्ट के साथ भाग गई थी। तो ऐसा कुछ अब पर्सनल कमेंट किया जा रहा है, आप देखते हैं आगे क्या होता है। Lomov बोलता है and your mother was humpbacked, clutches at his heart, something pulling in my side, my head, help, water. तो Lomov बोलता है कि और आपकी मम्मी तो हम्प बैक थी। हम्प बैक मतलब जिसका कुबड़ निकला होता है, ठीक है, पीठ हल्का मुड़ा हुआ होता है। तो आपकी मम्मी तो, आ, कुबड़ी थी, क्लचेज एट his heart, और इतना बोल के अपने फिर हार्ट को पकड़ लेता है, फिर से उसका palpitations तेज हो जाता है और बोलता है कि something pulling in my side, मतलब कि कुछ खींच रहा है मेरे शरीर में, मेरा सिर बचाओ मुझे, पानी दो मुझे, ठीक है, मतलब शरीर भी बिगड़ते जा रहा है और क्वारलिंग भी किए जा रहा है। चुबुकोव बोलते हैं your father was a guzzling gambler, बोलता है कि तुम्हारे पिताजी तो एक गजलिंग गैम्बलर थे। गजलिंग मतलब ऐसा इंसान जो बहुत ज़्यादा पीता हो, और गैम्बलर मतलब जुआरी, ठीक है, तुम्हारे पिताजी जुआरी थे।
Natalya बोलती है and there haven't been many backbiters to equal your aunt. और Natalya बोलती है कि तुम्हारी आंट इतनी बैक बाइटर्स तो कोई नहीं है। बैक बाइटर मतलब चुगलखोर, ठीक है, पीछ पीछे कुछ बुराई करना, तो तुम्हारी आंट भी बैक बाइटर्स थी। Lomov बोलता है कि, और यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक है, ठीक है, चुबुकोव नहीं होगा, Lomov होगा। Lomov बोलता है कि my left foot has gone to sleep, देखिए मेरा बायां पैर सुन पड़ गया है। You are an intriguer, intriguer मतलब साजिश करने वाला इंसान, ठीक है, यानी तुम लोग साजिश करते हो। ओ my heart, फिर बोलता है अरे मेरा दिल, मतलब उसको शरीर में प्रॉब्लम हो रहा है फिर भी वो लड़े जा रहा है। And it's an open secret, open secret मतलब ये बात सबको पता है कि that before the last elections you bri, इतना बोल के फिर रुकता है वो, बोलता है कि ये बात सबको पता है कि लास्ट इलेक्शन से पहले तुमने कुछ बोलने वाला था, तभी वो क्या बोलता है I can see star, मुझे तारे दिख रहे हैं, मतलब उसे चक्कर से आ रहे हैं। वेयर्स my hat, मेरा टोपी कहाँ है। Natalya बोलती है it's low, it's dishonest, it's mean, मतलब कि तुम जो हरकत दिखा रहे हो ये काफ़ी घिनौना हरकत है, काफ़ी बेईमान वाला हरकत है और काफ़ी छोटी सोच वाला हरकत है। और चुबुकोव भी बोलता है कि and you are just a malicious double faced intriguer. Yes, Chubukov बोलता है कि और तुम एक मैलिशियस मतलब हार्मफुल, डबल फेस्ड मतलब दो, दो चेहरे वाला, मतलब कहीं और कुछ किसी तरीके से बिहेव करना, कहीं और दूसरी जगह दूसरी तरीके से बिहेव करना, ठीक है, डबल फेस्ड इंट्रीगर हो, साजिश करने वाले इंसान हो, हाँ तुम यही हो। Lomov बोलता है हेयर्स my hat, ये रहा मेरा टोपी। My heart which way, मतलब कि मेरा दिल कहाँ से रास्ता है। वेयर is the door, दरवाज़ा कहाँ है। ओ I think I am dying, मुझे लग रहा है कि मैं मर रहा हूँ। My foot quite नम, मेरा पैर तो सुन पड़ गया है, ठीक है। अब इसका शरीर का हालत कुछ ज़्यादा ही बिगड़ चुका है। गोज टू the door, और कैसे भी करके दरवाजे तक जाता है। चुबुकोव फॉलोइंग हिम, और चुबुकोव भी उसके पीछे पीछे हो लेता है। Don't set your foot in my house again, Chubukov अभी भी नहीं रुक रहा है, वो अभी भी उसको डांटे जा रहा है, बोल रहा है कि दोबारा मेरे घर में कदम मत रखना। Natalya बोलती है take it to court will see, मतलब कि कोर्ट ले जाओ, हम देख लेंगे ये मुद्दे को। Lomov staggers out, stagger मतलब लड़खड़ाते हुए बाहर आता है Lomov. चुबुकोव बोलता है डेविल टेक हिम, मतलब इसे राक्षस उठा के ले जाए। वॉक्स अबाउट इन एक्साइटमेंट, और काफ़ी जोश में आकर अंदर में वॉक कर रहा है घर के अंदर। Natalya बोलती है what a rascal, बोलता है कैसा रास्कल है ये, ठीक है, रास्कल मतलब जिसका कोई रेस्पेक्ट ना हो। What trust can one have in one's neighbours after that, और बोलती है कि इस इंसिडेंट के बाद कोई कैसे अपने पड़ोसी पर विश्वास कर सकता है। चुबुकोव आगे कंटिन्यू करते हैं कि the villain the scarecrow, वो अभी भी कोसे जा रहे हैं, अभी भी उनका गुस्सा ठंडा नहीं हुआ। बोलते हैं कि ये एक विलन है, the scarecrow है। स्केयर क्रो क्या होता है, एक ऐसा पुतला जो खेत में लगाया जाता है जिससे जो बर्ड्स है वो वहाँ पे आए ना, ठीक है। Natalya बोलती है the monster, first he takes our land and then he has the impudence to abuse us. ये एक मॉन्स्टर है, पहले तो वो हमारा लैंड लेता है और उसके बाद उसमें इम्प्यूडेंस, इम्प्यूडेंस मतलब वेरी रूड, निर्लज, ठीक है, बेशर्मों की तरह फिर हमें हमसे झगड़ता है। चुबुकोव बोलते हैं and that blind hen, yes that turnip ghost has the confounded cheek to make a proposal and so on, what a proposal. तो चुबुकोव बोलते हैं कि और वो अंधा ब्लाइंड हैंड, ठीक है, अंधा इंसान, वो टर्निप घोस्ट, टर्निप सलगम को बोलते हैं, ठीक है, वो टर्निप घोस्ट के पास इतना कन्फाउंडेड, कन्फाउंडेड का मतलब होता है बेकार, बेकार सा चेहरा है, चीक मतलब तो आपको पता है गाल होता है, तो इतना बेकार सा चेहरा है उसका पास, और वो इसी चेहरे को लेके आया था प्रपोजल करने के लिए। क्या लेके आया था वो भी एक प्रपोजल, सोचो तो। Natalya बोलती है व्हाट प्रपोजल, मतलब कैसा प्रपोजल। चुबुकोव बोलते हैं why he came here to propose to you, मतलब कि क्यों तुम्हें पता नहीं वो तुम्हें यहाँ प्रपोज करने आया था। Natalya बोलती है to propose to me, why didn't you tell me so before, मतलब कि प्रपोज करने आया था मुझे, आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। चुबुकोव बोलते हैं so he dresses up in evening clothes, the stuffed sausage, the wizen faced frump. अभी भी उसे कोसे जा रहे हैं, बोलते हैं कि इसीलिए तो वो इवनिंग ड्रेस पहन के आया हुआ था, वो फूला हुआ सा स्टफ्ड सॉसेज, सॉसेज इस टाइप के फूड को बोलते हैं, ठीक है, मीट होता ही है, तो वो स्टफ्ड सॉसेज ऐसा इंसान है वो। द विजन, विजन का मतलब होता है ड्राई और फ्रम का मतलब होता है ओल्ड फैशन पर्सन। वो सूखा चेहरा वाला ओल्ड फैशन इंसान तुम्हें प्रपोज करने के लिए आया था इवनिंग क्लोथ्स में। फिर Natalya बोलती है to propose me, ah, falls into an easy chair and wails, bring him back, back, ah, bring him here. तो Natalya बोलती है कि वो मुझे प्रपोज करने के लिए आया हुआ था, आह, ये सुनकर उसे काफ़ी दुख होता है और वो दुख के कारण ईजी चेयर पे गिर जाती है। ईजी चेयर क्या होता है आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं। और वेल्स, वेल्स मतलब चीख चीख के रोना, रोना स्टार्ट कर देती है। बोलती है ब्रिंग हिम बैक, उसे वापस लाओ, वापस लाओ, यहाँ पे लाओ उसे। चुबुकोव फिर बोलते हैं ब्रिंग हुम हियर, किसे यहाँ पे लाओ। Natalya बोलती है quick quick I am ill, fetch him. Hysterics, hysterics का मतलब होता है अनकंट्रोलेबल, ठीक है, मतलब कोई चीज़ अनकंट्रोलेबल होना, एकदम पागलों की तरह वो बिहेव कर रही है Natalya. बोलती है जल्दी कीजिए जल्दी कीजिए, मैं बीमार पड़ रही हूँ, उसे लाइए यहाँ पे। चुबुकोव बोलते हैं व्हाट्स दैट, अब ये क्या है, what's the matter with you, तुम्हारे साथ माजरा क्या है। क्लचेस एट हिज हेड, और इतना बोल के वो अपना सिर पकड़ लेते हैं। O unhappy man that I am, I will shoot myself, I will hang myself, we have done for her. मतलब कि मैं कितना दुखी इंसान हूँ, मैं अपने आप को गोली मार लूँगा, मैं अपने आप को फांसी पे लटका लूँगा, ये सब मैंने उसी के लिए तो किया था। Natalya बोलती है I am dying fetch him, मैं मर रही हूँ, उसे बुलाइए। चुबुकोव बोलते हैं उफ एट वंस डोंट येल, बोलता है कि हाँ अभी लाता हूँ, चिल्लाओ मत। रन्स आउट अ पॉज, और वो वहाँ से चले जाते हैं बाहर और वहाँ पे अभी शांति है। फिर Natalya बोलती है, Natalya स्टेपानोवा वेल्स, वो रोते हुए बोलती है what have they done to me, इन्होंने मेरा क्या हाल कर दिया है। Fetch him back, fetch him, उसे वापस लाओ, वापस लाओ उसे। अ पॉज, फिर वहाँ पे अब शांति है। चुबुकोव रन्स इन, चुबुकोव मतलब उसके पिताजी अब दौड़ते हुए अंदर आते हैं और बोलते हैं he is coming and so on, devil take him, उफ talk to him yourself, I don't want to. लेकिन वो आ रहे हैं, राक्षस उसे उठा, उठा के ले जाए, उफ तुम ही उससे बात करो, मैं उससे बात नहीं करना चाहता।
Natalya बोलती है वेल्स रोते हुए, फेच हिम, उसे बुलाओ यहाँ पे। चुबुकोव येल्स, चिल्ला के बोलते हैं, he is coming I tell you, like वो आ रहा है, मैं बता रहा हूँ तुम्हें। Oh what a burden lord to be the father of a grown up daughter. देखिए हे भगवान, ये एक जवान बेटी का पिता होना कितना बड़ा एक बोझ का काम है। I will cut my throat, मैं अपना गला काट लूँगा। I will end it, सच में गला काट लूँगा। We cursed him, abused him, drove him out and it's all you, you. लेकिन मैंने, हमने उसे कर्स मतलब सरापा, अब्यूज्ड मतलब बुरा भला कहा, घर से बाहर निकाल दिया और ये सब तुम, तुम्हारी वजह से हुआ। Natalya बोलती है नो it was you, नहीं पापा ये आपकी वजह से हुआ। चुबुकोव बोलते हैं I tell you it's not my fault, देखिए मैं तुमसे कह रहा हूँ ये मेरा गलती नहीं था। Lomov appears at the door, और तभी Lomov दरवाजे पर आके खड़ा होता है। Now you talk to him yourself, और चुबुकोव बोलते हैं कि अब तुम ही बात करो इससे। एग्जिट, और सीन से अब चुबुकोव चले जाते हैं। अब सिर्फ दो लोग प्रेजेंट हैं सीन में, Lomov और Natalya. Lomov, Lomov enters exhausted, काफ़ी थका हुआ अंदर आता है और बोलता है माई हार्ट्स पैल्पिटेटिंग ऑफुली, मतलब कि मेरा जो दिल है वो धड़क रहा है काफ़ी अजीब तरीके से, वेरी मच, ठीक है। My foot's gone to sleep, और मेरा एक पैर सुन पड़ चुका है। There is something that keeps pulling in my side, और मेरे शरीर में कुछ ना कुछ, मेरे साइड में कुछ खींच रहा है। Natalya बोलती है forgive us Ivan Vasilievich, we were all a little heated, I remember now Oxen Meadows really are yours. मतलब कि Natalya बोलती है कि हमें माफ़ कर दो इवान, हम सभी थोड़े गर्म दिमाग के हो गए थे, अब मुझे याद आया कि ऑक्सन मेडोज सच में तुम्हारे ही है। तो Natalya ने यहाँ पे अपना स्टैंड चेंज कर लिया है। Lomov बोलता है my heart's beating awfully, my meadows, my eyebrows are both twitching. मेरा दिल काफ़ी बुरी तरीके से धड़क रहा है, वो मेरा मेडोज है, मेरा आईब्रोज को क्या हो रहा है, दोनों ही फड़फड़ा रहे हैं। Natalya बोलती है the meadows are yours, yes yours, do sit down, they sit, we were wrong. Natalya बोलती है Lomov को कि वो मेडोज तुम्हारे ही है, हाँ सच में तुम्हारे हैं, अब बैठो यहाँ पे। अब फिर दोनों बैठ जाते हैं। We were wrong, हम लोग गलत हैं, Natalya बोलती है। Lomov बोलता है I did it on principle, my land is worth little to me but the principle. तो Lomov अभी भी उस ज़मीन के बात को कैरी कर रहा है और वो बोल रहा है कि मैंने सब प्रिंसिपल पे किया, मतलब नीति पे, नीति के आधार पर किया, जो सही है सो सही है और जो गलत है सो गलत है। My land is worth little to me, मेरे लिए मेरा लैंड ज़्यादा कीमती नहीं है, बट the principal, लेकिन बात यहाँ पे है प्रिंसिपल का। Natalya बोलती है येस द प्रिंसिपल, हाँ principle, just so, now let's talk of something else. बोलता है कि चलो अब किसी और चीज़ के बारे में बात करते हैं। अब हमें समझ में आ रहा है कि Natalya किसके बारे में बात करना चाहती है, Proposal के बारे में, ठीक है, मैरिज के बारे में बात करना चाहती है। Lomov बोलता है the more so as I have evidence. Lomov अभी भी ज़मीन को, ज़मीन का बात को नहीं छोड़ रहा है और वो बोलता है कि उससे भी बड़ा बात तो यह है कि मेरे पास तो सबूत है। My great, my aunt's grandmother gave the land to your father's grandfather's peasants. फिर से वही राग अलापता है कि मेरे आंट की ग्रैंड मदर उसने उस लैंड को किसको दिया था, तुम्हारे पिताजी के ग्रैंड फादर के पीजेंट को, ठीक है।
फिर से वो बोलता है, तो Natalya बोलती है हाँ हाँ let's that पास। बोलता है कि ठीक है ठीक है, अब वो बात को छोड़ो। असाइड, असाइड मतलब अपने मन में बोलती है I wish I knew how to get him started, काश मुझे पता होता कि मैं इससे वो चीज़ बुलवा पाती, ठीक है, जिसके लिए वो यहाँ पे आया था। फिर अलाउड मतलब अब Lomov को बोलती है are you going to start shooting soon, तो क्या तुम अब आ, शिकार पे जा रहे हो क्या? तो वो वहाँ पे टॉपिक को चेंज कर रही है। Lomov बोलता है I am thinking of having a go at the black cock honoured Natalya Stepanovna. बोलता है कि मैं सोच रहा हूँ having a go, having a go का मतलब होता है टू मेक एन अटेम्प्ट, किसको शिकार करने का ये सोच रहा है, ब्लैक कॉक को। ब्लैक कॉक क्या होता है आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ठीक है। Honoured Natalya Stepanovna after the harvest, और वो भी शूट पे कब जाएंगे, हार्वेस्ट के बाद, फसल कटने के बाद। Oh have you heard, just think what a misfortune I have had, my dog Guess who you know has gone lame. फिर Lomov बोलता है कि तुमने एक चीज़ सुना है, मैं कितना बदकिस्मत हूँ कि मेरा जो कुत्ता है जिसका नाम है गेस वो लेम हो गया है। लेम मतलब लंगड़ा हो गया है, ठीक है, ठीक से चल नहीं पा रहा है। तो देखिए ये बात आप याद कीजिएगा, उसके कुत्ते का नाम क्या है, गेस, ठीक है। Natalya बोलती है what a pity, Y, बोलता है कि बड़े दुख की बात है, क्यों है, कैसे हो गया ये। Lomov बोलता है I don't know, मुझे पता नहीं, must have got his leg twisted और bitten by some other dog, हो सकता है उसका पैर मुड़ गया हो या फिर किसी और कुत्ते ने उसको काट लिया हो। साइज, फिर वो आह भरते हुए बोलता है my very best dog, मेरा सबसे बेहतरीन कुत्ता है ये। To say nothing of the expense, और जहाँ तक एक्सपेंस का बात करें तो नाम मात्र एक्सपेंस लगा है उसको खरीदने में। I gave Mironov 125 roubles for him, मैंने मिरोनोव को 125 रूबल्स दे के इसको खरीदा था। रूबल्स पता है आपको, रशिया का करेंसी, ठीक है। Natalya बोलती है it was too much Ivan Vasilievich, बोलता है कि 125 रूबल्स तो बहुत ज़्यादा अमाउंट है इस कुत्ते के लिए। किस कुत्ते के लिए, गेस के लिए। Lomov बोलता है I think it was very cheap, he is a first rate dog, बोलता है कि मेरे हिसाब से तो ये काफ़ी सस्ते में मुझे मिल गया 125 रूबल्स में, ये एक फर्स्ट क्वालिटी का, बेहतरीन क्वालिटी का डॉग है। Natalya बोलती है papa gave 85 roubles for his Squeaser and Squeaser is heaps better than Guess. तो Natalya बोलती है कि पिताजी ने तो स्क्वीजर को 85 रूबल्स में खरीदा था। स्क्वीजर कौन है? स्क्वीजर इन लोगों का कुत्ता है, Natalya का, ठीक है। और बोलती है कि स्क्वीजर तो काफ़ी बड़ा अच्छा है गेस के कंपैरिजन में, हीप्स बेटर देन मतलब वेरी मच बेटर देन, ठीक है, हीप्स का मतलब वेरी मच। तो Lomov बोलता है कि Squeaser better than Guess, what an idea, laughs, Squeaser better than Guess, मतलब कि स्क्वीजर गेस से अच्छा है, क्या आइडिया है, स्कूटर स्क्वीजर गेस से अच्छा है। Natalya बोलती है of course is better, of course, मतलब कि हाँ बिल्कुल वो अच्छा है। Squeaser is young, Squeaser young है, ठीक है, जवान है। He may develop a bit, थोड़ा और उसका बॉडी डेवलप होगा। But on points and pedigree he is better than anything that even Volchansky has got. लेकिन जहाँ तक बात करें पॉइंट्स के ऊपर, पॉइंट्स मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स के ऊपर, और पेडिग्री, पेडिग्री मतलब अ लिस्ट ऑफ पेरेंट या फिर एंसेस्टर्स, ठीक है, मतलब किसी कुत्ते का पेरेंट्स कौन रहा है, उसके ग्रैंड पेरेंट्स कौन रहे हैं, तो पेडिग्री के मामले में और पॉइंट्स के मामले में वो सबसे बेहतर है, यहाँ तक कि वोल्चेंस्की के से भी बेटर है, ठीक है। वोल्चेंस्की कौन है? ये भी कोई होगा कुत्ते का मालिक कोई, ठीक है। Lomov बोलता है excuse me Natalya Stepanovna, but you forget that he is overshot and an overshot always means the dog is a bad hunter. तो Lomov बोलता है कि एक्सक्यूज मी Natalya, तुम एक चीज़ भूल रही हो कि तुम्हारा कुत्ता क्या है, ओवरशॉट है। अब इस चीज़ को समझिएगा ओवरशॉट क्या होता है। ओवरशॉट में कुत्ते का जो जॉ होता है, जॉ पता है आपको, जबड़ा, ऊपर का जबड़ा और नीचे का जबड़ा। तो जब नीचे का जबड़ा छोटा होता है ना, तो आगे का, ऊपर का जबड़ा तो ऊपर आगे थोड़ा निकल जाता है, इसको बोलते हैं ओवरशॉट होना, ठीक है। आप इस पिक्चर में भी देख पा रहे हैं, ये एक ओवरशॉट डॉग है, ठीक है। तो जब डॉग ओवरशॉट होता है तो वो अच्छे से हंट नहीं कर पाता है, कोई चीज़ कैच नहीं कर पाएगा ठीक से, क्योंकि उसका जो नाक है वो टकरा जाएगा ज़मीन से। तो Lomov बोलता है कि आपका जो स्क्वीजर है ये ओवरशॉट है। Natalya बोलती है overshot is he, the first time I hear it, मतलब कि वो ओवरशॉट है, ऐसा क्या, ये तो मैं पहली बार सुन रही हूँ। Lomov बोलता है I assure you that his lower jaw is shorter than the upper jaw. तो Lomov बोलता है कि मैं बोल रहा हूँ तुमसे, उसका जो लोअर जॉ है, नीचे का जो जबड़ा है वो छोटा है ऊपर के जबड़े से। Natalya बोलती है have you measured, क्या तुमने मेजर किया है? Lomov बोलता है हाँ, he is all right at following of course, but if you want to get hold of anything. हाँ ये सही बात है, ये कुत्ता फॉलो करने के लिए अच्छा है, किसी के पीछे पीछे भेजो कोई चीज़ सूंघने के लिए ये कुत्ता अच्छा है, लेकिन अगर इसे कोई चीज़ पकड़ने के लिए दे दो तब तो मामला गड़बड़ हो जाता है। फिर Natalya बोलती है in the first place our Squeaser is a thoroughbred animal, the son of Harness and Chisels, while there is no getting at the pedigree of your dog at all. बोलती है कि थॉरोब्रेड एनिमल मतलब ऐसा एनिमल जिसका पेरेंट्स सेम ब्रीड के हो। तो Natalya बोलती है कि हमारे जो स्क्वीज़र है इसके जो पेरेंट्स है वो दोनों सेम ब्रीड के हैं, किसके, किसका बेटा है वो, हार्नेस एंड चीजल का बेटा है। While there is no getting at the pedigree of your dog at all. Pedigree शब्द का मतलब अभी थोड़ी देर पहले बताए थे, अ लिस्ट ऑफ पेरेंट्स, और लेकिन तुम्हारे कुत्ते का पेरेंट्स कौन है ये तो ठीक से पता नहीं चल पा रहा है। He is old and as ugly as a worn out cab horse. तुम्हारा कुत्ता बूढ़ा हो चुका है और इतना अगली दिखता है मानो कि एक थका हुआ कैब टानने वाला घोड़े की तरह, ठीक है। Lomov बोलता है he is old. अब एग्जाम में आपसे क्या करेंगे, ऐसे एक लाइन दे देंगे he is old, बोलेंगे कि ही कौन है यहाँ पे, तो ही कौन है, गेस को रेफर किया जा रहा है यहाँ पे, ठीक है। गेस बूढ़ा है but I wouldn't take five squeezers for him, लेकिन मैं उसके बदले में पांच स्क्वीजर ना लूँ। Why, how can you, Guess is a dog as for Squeezer, well it's too funny to argue. मतलब कि क्यों, तुम भी क्यों लोगी।
गेस एक कुत्ता है और जहाँ तक स्क्वीजर का सवाल है तो इसके लिए आर्ग्यू करना एक काफ़ी फ़नी चीज़ है। Anybody you like has a dog as good as Squeezer. तुम जिसे भी जानती हो आजकल हर किसी के पास स्क्वीजर इतना अच्छा कुत्ता सबके पास है। You may find them under every bush almost. हर झाड़ी में तुम्हें इस, इसका जैसा कुत्ता देखने को मिल जाएगा। Twenty five roubles would be a handsome price to pay for him. ठीक है, ऐसे कुत्ते के लिए तो पच्चीस रूबल ही ठीक ठाक प्राइस है खरीदने के लिए। ठीक है, Natalya बोलती है there some demon of contradiction in you today Ivan Vasilievich. Natalya बोलती है कि डेमन, डेमन का मतलब होता है एविल स्पिरिट, बुरा आत्मा। लेकिन तुम्हारे अंदर आज एक बुरा आत्मा ढुका हुआ है कॉन्ट्राडिक्शन करने का। कॉन्ट्राडिक्शन करना मतलब किसी के बात को काटने का। ठीक है, first you pretend that the meadows are yours, now that Guess is better than Squeezer. पहले तो तुमने ये प्रिटेंड किया, ये दिखावा किया कि मेडोज तुम्हारे हैं, उसके बाद आप तुम बोल रहे हो कि तुम्हारा गेस बेटर है स्क्वीजर से। I don't like people who don't say what they mean because you know perfectly well that Squeezer is a hundred times better than your silly guess. लेकिन मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं है जिन्हें अंदर से तो पता है कि क्या सच बात है लेकिन वो मुंह पे लाते नहीं है। ठीक है, क्योंकि तुम्हें भी पता है अंदर से कि तुम जानते हो कि स्क्वीजर सौ गुना ज़्यादा अच्छा है तुम्हारे गेस से, लेकिन फिर भी तुम बोल नहीं रहे हो, तुम बार बार बोल रहे हो कि गेस बेहतर है। तो मेरे, मुझे ऐसे लोग पसंद नहीं है, Natalya बोलती है Lomov को। Why do you want to say he isn't, तुम ऐसा क्यों बोल रहे हो कि स्क्वीजर अच्छा नहीं है? Lomov बोलता है I see Natalya Stepanovna that you consider me either blind or a fool. बोलता है कि Natalya मुझे लग रहा है, मैं देख पा रहा हूँ कि तुम क्या तो मुझे अंधा समझ कर बैठी हो या फिर तुम मुझे एक बेवकूफ़ इंसान समझती हो। You must realise that Squeezer is overshot. तुम्हें ये बात रियलाइज़ करना ही होगा, मानना ही पड़ेगा कि तुम्हारा जो स्क्वीजर है वो क्या है, ओवरशॉट है। Natalya बोलती है it's not true, ये सही नहीं है। Lomov बोलता है he is, वो है। Natalya बोलती है it's not true, नहीं वो ओवरशॉट नहीं है। Lomov फिर से बोलता है वाई शाउट मैडम, मतलब मैडम चिल्ला क्यों रही हो आप? Natalya बोलती है वाई टॉक रॉट, तो तुम बकवास कर, कर क्यों रहे हो? It's awful, काफ़ी बेकार है तुम्हारा ये बकवास करना। It's time your guess was shot and you compare him with Squeezer. Natalya बोलती है कि अब ये वक्त आ चुका है कि तुम्हारा जो गेस है उसको गोली मार के मार देना चाहिए और तुम उसको, उसका कंपैरिजन स्क्वीजर के साथ कर रहे हो। Lomov बोलता है excuse me, I can not continue this discussion, my heart is palpitating. Lomov बोलता है कि अब मुझे माफ़ कीजिएगा, मैं इस डिस्कशन को और कंटिन्यू नहीं कर सकता, मेरा दिल तेज़ी से धड़क रहा है। Natalya बोलती है I have notice that those hunters argue most who know least. Natalya बोलती है कि मुझे पता है ऐसे ही लोग ज़्यादा आर्ग्यू करते हैं जिन्हें बहुत कम पता होता है। फिर Lomov बोलता है madam please be silent, my heart is going to pieces, shut up shouts करके बोलता है। तो Lomov बोलता है कि मैडम प्लीज़ आप चुप हो जाइए, मेरा दिल लग रहा है कि टुकड़ों में बिखर जाएगा। और फिर चिल्ला के बोलता है कि शट अप। Natalya बोलती है I shan't shut up until you acknowledge that Squeezer is a hundred times better than your guess. देखिए मैं चुप नहीं होंगी जब तक कि आप ये मानना मान लें कि स्क्वीजर सौ गुना बेहतर है आपके गेस से।
Lomov बोलता है अ हंड्रेड टाइम वर्स, सौ गुना बुरा है। Be hang to your squeezer, squeezer को फांसी में लटका दो। His head, his eyes, shoulder, ये सबको लटका दो। Natalya बोलती है there is no need to hang your silly guest, he is half dead already. बोलते कि आपके गेस को तो फांसी में लटकाने का भी जरूरत नहीं है क्योंकि वो अधमरा पहले से ही है। Lomov वीप्स, रोते हुए बोलता है shut up, my heart's bursting, बोलता है कि चुप हो जाओ, मेरा दिल बस्ट हो जाएगा यहाँ पे। Natalya बोलती है आई शैंट शट अप, मैं चुप नहीं होंगी। तब ये सब हल्ला चिल्ला सुन के अब एंटर चुबुकोव। चुबुकोव फिर से आते हैं सीन में और बोलते हैं व्हाट्स द मैटर नाउ, अब क्या माजरा है। Natalya बोलती है पापा tell us truly which is a better dog, our squeezer और his guest. लेकिन पिताजी आप सच सच बताइएगा कौन अच्छा कुत्ता है, हमारा स्क्वीजर या फिर इनका गेस। Lomov बोलते हैं Stepan Stepanovich, I implore you to tell me just one thing, is your squeezer overshot और नॉट, येस और नो। मतलब कि स्टेपान स्टेपानोविच आप सिर्फ मुझे एक बात बताइए, क्या आपका स्क्वीजर ओवरशॉट है या फिर नहीं, हाँ या फिर ना। चुबुकोव बोलते हैं एंड सपोज ही इज, मतलब कि मान लो वो ओवरशॉट है, व्हाट डज इट मैटर, फ़र्क क्या पड़ता है। He is the best dog in the district for all that and so on, वो पूरे डिस्ट्रिक्ट में सबसे बेहतरीन कुत्ता है। Lomov बोलते हैं but it but isn't my guess better really now, नहीं क्या मेरा गेस अच्छा नहीं है। चुबुकोव बोलते हैं डोंट एक्साइट योरसेल्फ, इतने उत्तेजित मत हो माई प्रीशियस वन, मेरे प्यारे, अलाउ मी, मुझे और एक्सप्लेन करने का मौका दो। Your guess certainly has his good points, तुम्हारे गेस में जरूर गुड पॉइंट्स, अच्छे कैरेक्टरिस्टिक्स है। वो अच्छे कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है? Number one, he is pure bred, ठीक है, प्योर ब्रेड का है, मतलब इसके पेरेंट्स सेम ब्रीड के हैं। फर्म ऑन हिज फीट, अपने पैरों पे अच्छे से खड़ा हो पाता है। हैज़ वेल स्प्रंग रिब्स, ठीक है, रिब्स भी काफ़ी अच्छा वेल बिल्ड है, एंड ऑल डैट, ये सब कुछ अच्छे पॉइंट्स है तुम्हारे कुत्ते में। But my dear man, if you want to know the truth, that dog has two defects. लेकिन मेरे प्यारे, अगर तुम्हें सच्ची जानना है तो तुम्हारे कुत्ते में दो डिफेक्ट भी है। वो दो डिफेक्ट क्या है? Number one, he is old, वो काफ़ी बूढ़ा हो चुका है, और दूसरा, he is short in the muzzle. Muzzle क्या होता है? ऐसे कुत्ते के ऊपर एक मुखौटा पहना देते हैं ताकि वो किसी को बाइट ना करे, कोई चीज़ काटे ना, उसको मजल बोलते हैं। तो तुम्हारे कुत्ते का मुंह छोटा है, जिस वजह से वो मजल में थोड़ा छोटा पड़ता है, ठीक से फिट नहीं होता है उसको मजल। Lomov बोलता है एक्सक्यूज़ मी माई हार्ट, बोलता है कि माफ़ कीजिएगा, अरे मेरा दिल फिर से, हाँ। लेट्स टेक द फैक्ट्स, चलो फैक्ट पे बात करते हैं, सच सच बातों पे बात करते हैं। You will remember that on the Marunsky hunt my guest ran neck and neck with the count's dog while your squeezer was left a whole verst behind. देखिए चलिए फैक्ट पे बात करते हैं। आपको याद ही होगा मैरून्स्की हंट के बारे में। ये एक रेस था जिसमें मेरा गेस जो कुत्ता है वो नेक एंड नेक, मतलब एकदम बराबरी से दौड़ा काउंट के कुत्ते के साथ में, ठीक है। जबकि आपका जो स्क्वीजर था वो पीछे छूट गया था, वो भी कितना पीछे, होल वर्स्ट। वर्स्ट क्या होता है? A Russian measure of length होता है। ये अप्रॉक्स 1.1 किलोमीटर के बराबर होता है, ठीक है। आपका स्क्वीजर पूरा एक वर्स्ट पीछे रह गया था।
Chubukov बोलते हैं he got left behind because the count's whipper in hit him with his whips. वो पीछे इसलिए छूट गया था क्योंकि जो काउंट का जो वीपर इन था, वीपर इन क्या होता है, हंट्समैन असिस्टेंट, जो काउंट का असिस्टेंट था उसका जो चाबुक था उससे उसको एक चाबुक लग गया था, इसलिए वो मेरा स्क्वीजर पीछे छूट गया था। फिर Lomov बोलते हैं एंड विद गुड रीजन, और अच्छे रीजन से ही उसको चाबुक पड़ा था, मार पड़ा था। The dog was the dogs are running after a fox when squeezer goes and starts worrying a sheep. जब सभी कुत्ते लोमड़ी के पीछे दौड़ रहे हैं तो आपका स्क्वीजर जाता है और एक भेड़ के पीछे दौड़ने लगता है, इसलिए उसे मार पड़ा था। Chubukov बोलते हैं it's not true my dear fellow, मतलब ये सच बात नहीं है मेरे प्यारे। I am very liable to lose my temper, मैं अपना टेम्पर खो दूंगा अभी, and so just because of that, यही बात पे हम अभी टेम्पर खो देंगे अपना। Let's stop arguing, इसलिए बहस करना बंद करो। You started because everybody is always jealous of everybody else's dog. तुमने ये बहस इसलिए स्टार्ट किया क्योंकि हर कोई दूसरों के कुत्ते से थोड़ा जलता है। Yes we are all like that, हाँ ये हमारे ह्यूमन बींग्स का यही नेचर है। You too sir aren't blameless, और आप भी इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, आपको भी जलन हुआ। You no sooner begin with this that and other and all that, आप एक बहस खत्म नहीं होता कि आप दूसरा बहस स्टार्ट कर देते हैं और ये सब वो सब। I remember everything, मुझे हर चीज़ याद है। Lomov बोलते हैं I remember to, मुझे भी हर चीज़ याद है। Chubukov बोलते हैं teasing him, I remember too, what do you remember, मतलब कि तुम्हें भी याद है, क्या याद है तुम्हें। Lomov बोलते हैं my heart, my foot's gone to sleep, I can't, मतलब कि मेरा दिल, मेरा पैर सुन पड़ रहा है, मैं, मैं और नहीं, इतना बोल के फिर Natalya टीज करते हुए बोलती है, मतलब उसका नकल उतारते हुए बोलती है my heart, what sort of a hunter are you, हर वक्त मेरा दिल मेरा दिल करते रहते हो, किस टाइप के हंटर हो तुम। You ought to go and lie on the kitchen oven and catch black beetles, not go after foxes, my heart. Natalya बोलती है कि तुम्हें तो किचन में जाना चाहिए और वहाँ के किचन ओवन में जाके सो जाना चाहिए और वहाँ पे ब्लैक बीटल्स पकड़ना चाहिए, ना कि फॉक्सेस। हमेशा my heart my heart करते रहते हो। Chubukov बोलते हैं yes really, what sort of a hunter are you anyway, देखिए हाँ सच में तुम किस टाइप के हंटर हो। You ought to sit at home with your palpitations and not go tracking animals. तुम्हें तो घर में बैठना चाहिए अपने पूरा ये हार्ट का पैल्पिटेशन लेके, तुम्हें एनिमल ट्रैकिंग नहीं करना चाहिए, हंटिंग नहीं करना चाहिए। You could go hunting but you only go to argue with people and interfere with their dogs and so on. तुम हंटिंग कर सकते हो इस, इस पैल्पिटेशन के साथ भी, लेकिन तुम क्या करते हो कि हर पीपल के साथ आर्ग्यू करने लग जाते हो, बहस में जुड़ जाते हो और इंटरफेयर करते हो उनके कुत्तों के साथ और बाकी सारे मामलों में। Let's change the subject in case I lose my temper. अरे सब्जेक्ट चेंज करो नहीं तो मैं अपना टेम्पर खो दूंगा। You are not a hunter at all anyway, तुम किसी भी लिहाज से एक हंटर नहीं हो। Lomov बोलता है and are you a hunter, तो क्या आप हंटर है क्या? You only go hunting to get in with the count and to intrigue. मतलब कि आप तो हंटिंग के लिए सिर्फ इसीलिए जाते हैं कि, कि आप काउंट के टच में आ जाए। गेट इन विथ मतलब किसी के टच में आना, किसी से मिलना, ठीक है, आप काउंट से मिल पाए और उसके साथ कोई साजिश रच पाए। इंट्रीग मतलब साजिश रचना। तो ये काउंट कौन है आपको याद होगा, यहाँ पे इसका जिक्र यहाँ पे हुआ था।
ये रहा मैरून्स्की की, मैरून्स्की हंट रेस में काउंट के कुत्ते के साथ जो गेस है वो एकदम नेक एंड नेक दौड़ा था, वही काउंट का बात किया जा रहा है, ठीक है। फिर Lomov आगे बोलता है कि ओ my heart you are an intriguer, मतलब कि मेरा दिल। फिर बोलता है कि आप एक इंट्रीगर है, साजिश रचने वाले इंसान है आप। Chubukov बोलता है what I am an intriguer, shouts shut up. बोलता है कि क्या कहा तुमने, मैं एक इंट्रीगर हूँ, मैं षड्यंत्र रचता हूँ। फिर चिल्ला के बोलते हैं शट अप, चुप हो जाओ। Lomov बोलता है इंट्रीगर, फिर से। फिर Chubukov बोलते हैं बॉय पप, बोलता है कि चुप हो जाओ लड़के, पप मतलब किसी जानवर का बच्चा हो तुम, ठीक है। Lomov बोलता है ओल्ड रैट जेसुइट, ये सब बोल के उसे खोजता है। जेसुइट का मतलब होता है इंट्रीगर, ठीक है, साजिश रचने वाला। Chubukov बोलता है शट अप और I will shoot you like a partridge you fool, मतलब चुप हो जाओ नहीं तो मैं अभी तुम्हें गोली मार दूंगा, ठीक है, एक पंछी की तरह तुम्हें गोली मार दूंगा, you fool बेवकूफ़। पैट्रिज एक बर्ड होता है, ठीक है। Lomov बोलता है everybody knows that oh my heart your late wife used to beat you, my feet temples sparks I fall I fall. बोलता है कि हर किसी को पता है कि तुम्हारी जो मरी हुई बीवी है वो तुम्हें पीटा करती थी। फिर इतना बोल के अरे मेरा पैर, मेरा टेम्पल्स, टेम्पल्स आप देख पा रहे हैं इस पिक्चर में, इस रीजन को टेम्पल बोलते हैं, ठीक है, टेम्पल वाला इलाका। फिर स्पार्क्स बोलता है कि कोई बिजली मुझे दिख रहा है, मैं गिरा मैं गिरा। Chubukov बोलता है and you are under the slipper of your housekeeper, और तुम भी अपने हाउस कीपर के कदमों तले रहते हो। Lomov बोलता है there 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 my heart burst, बोले कि ये लो ये लो मेरा गिरा, मेरा दिल टूट के गिरा। माई शोल्डर्स कम ऑफ, मेरे कंधे टूट के नीचे गिर रहे हैं। वेयर my shoulder, मेरा कंधा कहाँ गया। आई डाई, मैं मर रहा हूँ। Falls into an arm chair, और इतना बोल के वो आर्म चेयर पे गिर जाता है। और डॉक्टर बोलता है कि डॉक्टर बुलाओ। Chubukov बोलता है boy milksop fool I am sick drinks water sick. बोलता है कि मिल्क सॉप, मिल्क सॉप मतलब होता है कावर्ड, ठीक है, उसको बोलता है तुम कायर हो, बेवकूफ़ हो, मैं बीमार पड़ रहा हूँ, ठीक है। फिर पानी पीता है, मैं बीमार पड़ रहा हूँ। Natalya बोलती है what sort of a hunter are you, किस टाइप के हंटर हो तुम। You can't even sit on a horse, तुम्हें तो एक घोड़े पे भी नहीं बैठ सकते हो। टू हर फादर, फिर वो अपने पिताजी को बोलती है पापा what's the matter with him, पापा देखिए तो क्या हुआ इसे, पापा लुक, पापा screams Ivan Vasilievich he is dead. मतलब कि पापा देखिए देखिए पापा देखिए। फिर चिल्ला के बोलते हैं इवान वो ये मर गया। Chubukov बोलता है I am sick I can't breathe air, मतलब कि मैं बीमार पड़ चुका हूँ, मैं यहाँ पे सांस नहीं ले पा रहा हूँ, मुझे हवा चाहिए। Natalya बोलती है he is dead, pulls Lomov sleeve, Ivan Vasilievich Ivan Vasilievich what have you done to me, he is dead, falls into an arm chair, a doctor a doctor. Natalya बोलती है कि he is dead, ये मर चुका है। फिर उसके जो स्लीव, शर्ट के जो स्लीव थे वो उसे ऊपर उठाती है, इवान वैसिलविच इवान वैसिलविच बोल के उसे जगाती है। What have you done to me, ये तुमने क्या कर दिया, ठीक है, तुम मुझे छोड़ के क्यों चले गए, ये मर चुका है। फिर ये भी सदमे में आके एक आर्म चेयर पे गिर जाती है। और डॉक्टर और डॉक्टर बोलती है कि डॉक्टर बुलाओ, हिस्टेरिक्स, ठीक है, अनकंट्रोलेबल, अब पागलों की तरह ये भी कर रही है। Chubukov बोलता है ओ what is it, what's the matter, क्या हुआ देखे तो क्या बात है।
Natalya बोलती है रोते हुए, he is dead, dead, ये मर चुका है। Chubukov बोलते हैं हु इज़ डेड, कौन मर चुका। लुक्स एट Lomov, फिर वो Lomov, Lomov की तरफ देखते हैं। सो इज ही, मतलब कि सच में ये मर गया। माई वर्ड, वाटर, पानी लाओ, पानी लाओ, डॉक्टर को बुलाओ। Lifts the tumbler to Lomov's mouth, एक टम्बलर उसके मुंह की तरफ ले जाता है। ड्रिंक दिस, बोलता है पियो। नो ही डजेंट ड्रिंक, वो नहीं पी रहा है। इट मीन्स ही इज डेड, इसका मतलब है Lomov मर चुका है। And all that, I am the most unhappy of man, मैं सबसे दुखी इंसान हूँ। Why don't I put a bullet into my head, into my brain, देखिए मैं खुद को गोली क्यों नहीं मार रहा हूँ। Why haven't I cut my throat yet, मैंने अपना गला अभी तक क्यों नहीं काटा, क्योंकि मैं इतना दुखी इंसान हूँ। मेरे बेटी का शादी अभी फिक्स होने वाला था, उसका होने वाला हस्बैंड अभी मर गया, ठीक है। What am I waiting for, मैं किस लिए रुका हूँ। गिव मी अ नाइफ, मुझे एक छुरी दो। गिव मी अ पिस्टल, एक पिस्टल दो मुझे, मैं खुद को गोली मार लूँ। Lomov मूव्स, तभी Lomov थोड़ा हिलता है। He seems to be coming round, लग रहा है इसे होश आ रहा है, ठीक है। ड्रिंक सम वाटर, लो पानी पियो, दैट्स राइट, ठीक है। Lomov बोलता है I see stars mist, where am I, मुझे तारे दिख रहे हैं, मुझे कुहासे दिख रहे हैं, मैं कहाँ पे हूँ। Chubukov बोलता है hurry up and get married and well to the devil with you, बोलते हैं कि जल्दी जल्दी करो, जल्दी करो, उठो उठो, शादी कर लो, और तुम्हारे अंदर जो राक्षस है उससे भी तुम, उससे ही शादी कर लो तुम। शी इज़ विलिंग, वो तैयार है। He puts Lomov's hand into his daughter's, तो वो क्या करता है, Lomov का हाथ अपने डॉटर के हाथों में रख देता है। शी इज़ विलिंग, वो तैयार है। And all that, I give you my blessing and so on, only leave me in peace, मैं तुम लोगों को आशीर्वाद देता हूँ, मुझे सिर्फ शांति में छोड़ो, तुम दोनों शादी करो और रफा दफा हो जाओ यहाँ से। Lomov बोलता है getting up, a what to whom. Lomov तो अभी भी हेल्थ से परेशान है, वो उठते हुए बोलता है कि क्या बोल रहे हैं आप, किससे शादी कर लूँ, क्या कर लूँ। Chubukov बोलता है शी इज़ विलिंग, वो तैयार है। Well kiss and be damn to you, बोलता है कि वो तैयार है, ठीक है, उसे किस करो और बाहर में जाओ तुम लोग। Natalya बोलती है wails he is alive, yes yes I am willing. तो Natalya रोते हुए बोलती है कि अरे ये तो जिंदा है, हाँ हाँ मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ। किस चीज़ के लिए तैयार हूँ, शादी के लिए तैयार हूँ। Chubukov बोलता है किस ईच अदर, मतलब कि एक दूसरे को किस कर लो जल्दी से। Lomov बोलते हैं ए किस हूँ, मतलब किसे किस करूँ, दे किस। इतना बोलने के बाद दोनों किस करने लगते हैं, कौन कौन, Natalya और Lomov, ठीक है। वेरी नाइस टू, मतलब कि हाँ बहुत अच्छा लग रहा है। Excuse me, what's it all about, मतलब ये किस चीज़ से रिलेटेड था किस। ओ नाउ आई अंडरस्टैंड, ओ अब मुझे समझ में आया किस किस लिए था। माई हार्ट, फिर मेरा दिल। Stars, I am happy Natalya Stepanovna, बोलता है कि मैं खुश हूँ Natalya. किसेस हर हैंड, फिर उसके हाथों को किस करता है। My foot's gone to sleep, मेरा पैर सुन पड़ रहा है। वो अपने हेल्थ से भी परेशान है, उसका दिमाग अभी भी पूरा अच्छी तरीके से रिकवर नहीं हो पाया है, यहाँ पे वो गिर चुका था बेहोश होके, उसलिए वो ऐसा ऐसा बात कर रहा है। Natalya बोलती है आई एम हैप्पी टू, मतलब कि मैं भी खुश हूँ। Chubukov, what a weight off my shoulders, उफ, मतलब कि कितना बड़ा बोझ मेरे कंधों से हट गया। Natalya बोलती है but still you will admit that guess is worse than squeezer. Natalya अभी भी कंटिन्यू कर रही है कि अभी भी तुम्हें एडमिट करना होगा कि गेस जो है सौ गुना बुरा है स्क्वीजर से।
Lomov बोलता है बेटर, अच्छा है वो। Natalya बोलती है वर्स, बुरा है। फिर चुबुकोव बोलता है well there's that's a way to start your family bliss, have some champagne. बोलता है कि यही एक तरीका है फैमिली स्टार्ट होने का, फैमिली में झगड़ा ना हो तो वो फैमिली कैसा, ठीक है, शैम्पेन पियो लो। Lomov बोलता है ही इज़ बेटर, मतलब कि वो अच्छा है, मतलब गेस अच्छा है। Natalya बोलती है वर्स वर्स वर्स, बुरा है बुरा है बुरा है। चुबुकोव बोलते हैं trying to shout her down champagne champagne. तो चुबुकोव भी सोचते हैं कि ये लोग का झगड़ा खत्म नहीं होगा, तो ये लोग को आवाज़ को डाउन करने के लिए वो जोर से बोलते हैं शैम्पेन शैम्पेन, ठीक है, और फिर इतना करके पर्दा गिर जाता है। तो ऐसे करके ये जो प्ले है ये एंड हो जाता है। तो काफ़ी लंबा प्ले था, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो कैसा लगा, ये स्टोरी कैसा लगा, आप मुझे जरूर, जरूर कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल पर जो बाकी कंटेंट है उसको भी देखिए, आपको जरूर पसंद आएगा। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.